All. A very good morning ladies and gentlemen. मैं कुशल आनंद आप सभी का PW SSC Wallah पे स्वागत करता हूं। क्लास से शुरू क्लास के शुरू करने से पहले बहुत सारे कमेंट्स बिहार वाले, good morning Rohit, Akanksha, Aditi, Shubh, Himani, Kabiri, Kaveri, sorry it's not Kabiri it's Kaveri, Anuj, मैं आशा करता हूँ जौनपुर वाले सानी, मैं आशा करता हूँ मैंने सभी का नाम ले लिया है। वीके, खुशबू, आकांक्षा, अनु, गुड मॉर्निंग, नमस्कार नमस्कार। तो देखो भाई, सबसे पहले बात कर ले आज करना क्या है और फिर बात करेंगे किन लोगों के लिए यह सेशन महत्वपूर्ण है। मैं आशा करता हूं कि मेरी आवाज़ एकदम चकाचक लता मंगेशकर की तरह आप तक पहुंच रही होगी, और दूसरी बात मैं ये भी आशा करता हूं कि मेरा वीडियो भी एकदम चकाचक शाहरुख खान की तरह आप तक पहुंच रहा होगा। मतलब ये मैं कह सकता हूं कि I am properly दिखेबल एंड सुनेबल। ठीक है, क्लास भी कुछ ऐसी ही होनी है, that would be a mixture of English and Hindi, जिसको हम इंग्लिश कहेंगे। तो मैं दिखनेबल दिखेनेबल भी हूँ और सुनेबल भी हूँ। हाय अनु, हाँ आपका भी नाम ले लिया, आपका भी नाम ले लिया। हाँ तो भाई अब काम को बात करें तो आज का काम जो है हमारा वो है रैंकिंग और कंपैरिजन पे लेकर के। आज का जो हमारा काम है वो है ranking and comparison. Lecture three है, लेक्चर थ्री है, तो आप प्लेलिस्ट में बाकी के वीडियोस आप देख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। ठीक है आकांक्षा, कोई समस्या आपको नहीं होगी। अब CHSL के लिए यह क्लास इंपॉर्टेंट है। ठीक है, मेरा नाम है कुशल आनंद और इस बैच का नाम है सिद्धि। तो ये सारी फर्स्ट स्लाइड की जानकारी आपको मैंने दे दी। ठीक, अब आगे की बात अगर करें तो ये क्लास किन लोगों को अटेंड करना चाहिए? जिन्हें भी सीजीएल में अपीयर होना है उनके लिए यह क्लास नहीं है, क्योंकि यह class basic to advance level की क्लास है। मतलब हम बेसिक से शुरुआत करेंगे। अब आप सीजीएल में अगर अपीयर होने वाले हैं तो it is very obvious कि आपका बेसिक्स तो क्लियर होगा। यह बहुत सामान्य सी बात है कि आपका बेसिक्स तो क्लियर होगा ही। ठीक है, तो भाई बेसिक्स जब आपका क्लियर है तो फिर क्या किया जाए, इस बात को हमें समझना है। ठीक है, बेसिक्स जब आपका क्लियर है तो क्या किया जाए, इस बात को आपको समझना है। मुझे एक मिनट दीजिए, शायद मुझे ऐसा लग रहा है कि कमेंट्स थोड़े डिले आ रहे हैं शायद। क्या आप मुझे प्रॉपरली सुन पा रहे हैं, प्रॉपरली देख पा रहे हैं? कोई बताएगा मुझे? इसके बारे में आपने कोई जवाब नहीं दिया है। हाँ हाँ हाँ, अब जहां तक मैं देख पा रहा हूं आप सभी मुझे प्रॉपरली सुन भी पा रहे हैं और देख भी पा रहे हैं। ठीक है, तो मैं क्या कह रहा था कि सीजीएल वाले आप अवॉइड कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे बेसिक्स वाली हम बातें करेंगे। तो बेसिक्स की जब बातें हैं तो फिर भाई आप क्या कर सकते हो, एक मिनट, एक मिनट, तब तक बाकी लोग आ भी जाएंगे, सुबह का समय है, आप सब जुड़ भी जाएंगे तो काम भी सही रहेगा। हाँ हाँ जी, अब परफेक्ट। सर प्रैक्टिस के लिए अच्छा बुक रिकमेंड कीजिए फॉर सीजीएल। वीके राज, कोई भी chapter wise previous year question bank से प्रैक्टिस कीजिए, chapter wise previous year questions bank, ठीक है। हाय तुषार, कैसे हैं आप? हाँ, so talking about the topic again, so I was telling you that CGL वाले आप सेशन को अवॉइड कर सकते हैं क्योंकि हम बेसिक्स करेंगे, ठीक है। और यहाँ पे हमारा दूसरा टारगेट ये होगा कि बेसिक सीखने के बाद हमें कुछ क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करना है, ठीक है। और फिर हमारा टाइमर प्रैक्टिस शुरू होगा, फिर हम टाइमर प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है। दो बातों पे आज दो बातों को हम सीखेंगे। एक होती है रैंकिंग, जिसको आप कहते हैं क्रम, और दूसरा होता है तुलना। दूसरा क्या होता है? तुलना, कंपैरिजन, तुलना करेंगे, ठीक है। तो इतना सा काम है आज की क्लास का। कोई समस्या है, दिक्कत है, तो परेशानी है तो मुझे कमेंट सेक्शन में बता दो, नहीं तो थम्स अप स्माइलीज दो और मैं काम को शुरू करूं। अकू गुप्ता, ना सुबह ना शाम, अब दिखता है तो सिर्फ एसएससी सीजीएल का एग्जाम। <laughs> ये बढ़िया था, बढ़िया था गुरु। वीकली टेस्ट कब से होगा और डीटीपी भी प्रोवाइड करा दीजिए। श्रुति परिहार बेटा, ऐप पे डीटीपी प्रोवाइड कराई जाती है आपको, तो आप ऐप डाउनलोड कर लीजिए पीडब्ल्यू का, ठीक है। तो काम को शुरू करते हैं। अच्छा ठीक है, आपको पूरे सेशन जब तक दो ढाई घंटे लगेंगे हमें इसे करने में, हम हर एक चीज करेंगे, इसका बेसिक्स क्या होता है, रैंकिंग क्या होता है, कंपैरिजन, वेटेज। वेटेज की बात करें तो एक सवाल आप रैंकिंग से और एक सवाल आप कंपैरिजन से एक्सपेक्ट कर सकते हैं, मतलब कुल मिलाकर के ये दो क्वेश्चन का चैप्टर होगा। तो अगले दो ढाई घंटे में हम पूरा का पूरा कवर कर लेंगे। पहले बेसिक सीखेंगे, फिर प्रैक्टिस करेंगे, फिर टाइमर प्रैक्टिस करेंगे, जो कि परीक्षा के लिए सबसे इंपॉर्टेंट होगा, ठीक है। अब बात करते हैं, आपको एक्टिव रहना है, ठीक है। तो मेरे सेंटेंस को प्लीज पूरा कीजिएगा कमेंट सेक्शन में लिख लिख के, जब मैं बोलूं हाँ कि ना, हाँ या ना, जो भी होगा। इन शॉर्ट आप लिख सकते हो एच फॉर हाँ, एन फॉर ना, मैं समझ जाऊंगा, ठीक है। या फिर कोई दिक्कत परेशानी तो नहीं है, या फिर है तो प्लीज कमेंट में लिखना, so that you you are not inactive. Active होना बहुत जरूरी है। ऑफलाइन क्लास में तो मैं आपसे बुलवा लेता था, ऑनलाइन में मैं सुन नहीं सकता, लेकिन मैं आपको पढ़ तो सकता हूं ना। ये सबसे बड़ी व्यथा होती है हम टीचर्स की। आप मुझे देख सकते हैं, सुन सकते हैं ना, मैं आपको देख सकता हूँ ना सुन सकता हूँ, सिर्फ मैं पढ़ सकता हूँ। तो आपका रिस्पॉन्स बहुत जरूरी होगा ताकि आप एक्टिव रहेंगे अगले पूरे सेशन के लिए। ओके, कोई बात नहीं अनु, आपको बहुत बहुत मजा आने वाला है। देखिए, तो एजेंडा, उद्देश्य की से बात करें आज के सेशन में उद्देश्य क्या है, तो आज के सेशन की अगर हम उद्देश्य की बात करते हैं तो यहाँ पे हम सबसे पहले सीखेंगे कंपेयर करना, कंपैरिजन। सबसे पहले हम क्या सीखेंगे? कंपैरिजन। और फिर हम क्या सीखेंगे? रैंकिंग। फिर हम क्या सीखेंगे? रैंकिंग। ठीक है, कंपैरिजन मतलब क्या होता है? अब हम टॉपिक शुरू कर रहे हैं, अब बातें कम करके मेरे से कनेक्ट कीजिए, तुलना करना। ठीक है, अब जैसे कहता हूं कि ए बी से बड़ा है तो आप ये करते हो ना, A is greater than B, लेकिन कुछ लोग ना इसी में कंफ्यूज रहते हैं कि कौन सा साइन ग्रेटर का है, कौन सा साइन स्मॉल का है, तो उसको सुधारा जा सकता है। बहुत ही आसान सा तरीका है उसको सुधारने का कि देखिए, अगर मैं कहूं पांच और तीन, तो आप मुझे ये बताओ कि पांच जो है तीन से बड़ा है, तो पांच जो है वो तीन को तीर मारेगा। क्या करेगा? पांच जो है तीन को तीर मारेगा। तो ये जो पॉइंट होगा ये छोटे की तरफ होगा और ये जो खुला हुआ हिस्सा होता है ये बड़े की तरफ होता है। या फिर आप ऐसा सोच सकते हैं, ये हिस्सा छोटा है तो छोटे की तरफ, ये हिस्सा बड़ा है तो बड़े की तरफ। जो हिस्सा छोटा है वो छोटे की तरफ, जो हिस्सा बड़ा है वो बड़े की तरफ। काम चकाचक। ठीक है, उसी तरह से अगर मैं बोलूं कि चार और आठ, तो आठ इसको तीर मारेगा। तो कहने को इसको आप ग्रेटर कहते हो, इसको स्मॉल कहते हो, लेकिन इसको आसान करने का एक बहुत बढ़िया सा ट्रिक है मेरे पास। सर बीटेक के साथ एसएससी कैसे मैनेज करें? कोई मुश्किल नहीं है ललित भट्ट। अगर फैक्ट वाली बात करें, मैंने भी इंजीनियरिंग की है, तो बीटेक की आप पढ़ाई तो कर रहे रहे हो नहीं ना सही से, ये फैक्ट है। अगर see if you are so technically sharp, तो अगर तो, तो फिर आप एसएससी के बारे में सोचते ही नहीं। अगर आपके मन में यह ख्याल है मतलब आप टेक्निकली उतने स्ट्रांग नहीं हो, तो वहां पे एक रात स्टडी करके आप तूफान से लड़ सकते हो, मतलब एक रात पढ़ के आप पेपर निकाल सकते हो, तो एसएससी की क्लासेस शुरू कर दो। और नहीं आपको लगता है कि नहीं भाई गलत जवाब पूछ लिया, मैं तो टेक्निकली बहुत अच्छा हूं, तो इस भीड़ में क्यों आना है बीए बीएससी वालों के साथ? टेक्निकल एसएससी जेई एग्जाम होता है, गेट का एग्जाम होता है, बहुत सारे ऐसे एग्जाम्स हैं, आप उसको कैटर कर सकते हो। ओके, तो भाई बात है कि इसको आसान कैसे किया जाए, तो इसको आसान किया जाएगा, एक आप आधार बना लेंगे जिसको आप कहेंगे रेफरेंस लाइन, एक आधार बना लेंगे। अब ए बी से बड़ा है तो आप यहां पे ये टेक्निक अपनाएंगे कि ए की लम, लकीर लंबी करेंगे और बी की लकीर छोटी कर देंगे। ये सबसे आसान सा तरीका है इसको बनाने का। तो आप इस तरीके से ना कंपैरिजन को बना करके ऐसे बनाइए, काम बहुत प्यारा आसान हो जाएगा, मेरा विश्वास कीजिए। ठीक है, मैं आपको करके दिखाऊंगा, आप बिल्कुल चिंता मत करो। ठीक है, आगे अगर मैं कहता हूं कि B is smaller than C, बी इज, या फिर पहले आप ये ले लो कि B is greater than C, अभी सीख रहे हो ना, B is greater than C, तो भाई बी सी से बड़ा है, सी को यहां ले लेंगे, ठीक है, बी सी से बड़ा है, सी को यहां ले लेंगे। तो ये इनइक्वालिटीज, इसको इनइक्वालिटीज कहते हैं, जो चीज इक्वल ना हो वो अनइक्वल हो, उसको ना यूज करके आप इस लाइंस का यूज कीजिएगा, कंपैरिजन के सारे सवाल चुटकियों में हो जाएंगे, कोई चिंता वाली बात नहीं होगी। उसी तरह आप रैंकिंग में बात करेंगे क्रम व्यवस्था। अब ये रैंकिंग क्या है तो इसके बारे में मैं फिर से आपको बताऊंगा, बट इन शॉर्ट बता दूं क्योंकि क्लास कुछ लोग लेट भी ज्वाइन करेंगे पाँच दस मिनट के बाद, तो फिर उनके दिमाग से ये रैंकिंग नहीं उड़ना चाहिए। कंपैरिजन बहुत शॉर्ट सा डिस्कशन है, रैंकिंग थोड़ा लंबी डिस्कशन है, तो इसको हम दस मिनट बाद से शुरू करेंगे, पहले हम कंपैरिजन सीखेंगे। बट इंटरेस्ट के लिए मैं आपको बता दूं, रैंकिंग वो चीज़ है जिसका आप अपने दिनचर्या में बहुत बेहतर इस्तेमाल कर रहे हो, बस आपको पता नहीं है कि आप रैंकिंग का ही इस्तेमाल कर रहे हो। ये क्या बोल दिया मैंने, मतलब ranking is something which you are using in your day to day life. The only thing is do not know where you are applying that. I tell you, I give you a very easy easy example of that. आज मेरे ये फर्स्ट क्लास है, कौन सा बुक लेना है प्लीज रिप्लाई दीजिए ना। सलोनी कुमारी आप प्लीज समय पे आइए ना। क्लास कितने बजे शुरू हुई? नौ बजे। फर्स्ट क्लास हो थर्ड क्लास हो, लेट क्यों आना है बेटा? क्लास समय पे आओ ना। अभी मैंने बुक के बारे में डिस्कस किया है, तो प्लीज क्लास को इरेलीवेंट कमेंट से डिस्टर्ब मत कीजिए। मेरी कमजोरी का फायदा मत उठाइए। मेरी जो कमजोरी है ना वो आपके फायदे की है। मैं हर एक कमेंट पढ़ने की कोशिश करता हूँ, हर को रिप्लाई करने की कोशिश करता हूँ, लेकिन आप उसका फालतू फायदा उठाएंगे कोई मतलब वाली बात नहीं है। क्योंकि शुरुआत में मैं हमेशा कहता हूँ, मेरा पढ़ाने का तरीका यह है ना, स्टार्टिंग में पाँच दस मिनट मुझे सुन लो, फिर मैं पूरी क्लास आपको सुनूंगा, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट आप शुरुआत में मुझे नहीं सुनोगे तो कहानी खत्म हो जाएगी, ठीक है। सॉरी सर लेट हो गया, <laughs> कोई बात नहीं, कोई बात नहीं जितेंद्र। हाँ भाई, तो अभी क्या है, एसएससी की तैयारी कर रहा हूँ और डिस्टेंस, <laughs> कोई बात नहीं, चिंता मत करो। अरे गुलफाम कैसा है? सलोनी बेटा कोई भी chapter wise previous year question bank ले लीजिए, आपको डांटा नहीं है, जगाया है, नींद में हो ना। कोई भी chapter wise previous year question bank ले लो, काम हो जाएगा। अब मेरी बात सुनो, तो रैंकिंग क्या है? अभी तो मैंने बोला भाई दिनचर्या से जोड़ दूंगा। ये कितनी उंगलियां हैं ये बताओ, कौन बताएगा? अरे भाई ये कितने उंगली हैं? बहुत बढ़िया, दस। मैं इसको ग्यारह बना दूं? इसको ग्यारह बनाना मुश्किल नहीं है। कैसे? देखो दस, नौ, आठ, सात, छह, पांच, ग्यारह। अब आप हो गए कंफ्यूज, यार ये तो वही बचपन का जादू है जो बड़े भैया दीदी हमें कहते थे, हमें बेवकूफ बना देते थे। मतलब उल्टा किसी भी चीज को आप गिनते हैं ना तो वो एक टोटल से एक बढ़ता है, ये रैंकिंग के कारण होता है। फिर स्कूल डेज याद कीजिए ना, कोई मोटू सा लड़का ऐसा शर्ट वर्ट उसका बाहर निकला हुआ, समोसा खाते हुए चटनी गिराते हुए आता था और बोलता था मैं तो रेस में फर्स्ट आ गया। और भाई मोटा है, चल नहीं पा रहा है सही से, मैं तो रेस में फर्स्ट आ गया। सब कहते थे हैं, और लड़कियां तो लड़कियां तो और हो जाती थी। तो फिर कहता था घबराओ मत गर्ल्स, आखिरी से आया हूं। तो भाई शुरुआत से फर्स्ट आना और आखिरी से फर्स्ट आने में बहुत फर्क है। तो ये सारी बातें आप रैंकिंग में सीखेंगे कि स्टार्टिंग से फर्स्ट आना और शुरुआत से फर्स्ट आने में क्या फर्क है, ये सारी चीजें आप रैंकिंग में सीखने वाले। तो रैंकिंग में हमें तीन प्रकार के क्वेश्चन सीखने हैं। पहला होता है डायरेक्ट रैंकिंग, पहला होता है डायरेक्ट रैंकिंग जिसका दो सब पार्ट है, फॉरवर्ड और बैकवर्ड, फॉरवर्ड और बैकवर्ड। फिर होता है इंटरचेंज या एक्सचेंज वाले क्वेश्चन, इंटरचेंज या एक्सचेंज वाले क्वेश्चन जिसको आप कहते हैं फेर बदल, जिसको आप कहते हैं फेर बदल। और फिर होता है total maximum and total minimum, कुल अधिकतम और कुल न्यूनतम। सर हिंदी में ठीक होगा ना बे? आ, सर हिंदी में ठीक होगा ना इंग्लिश, हिंदी में ठीक होगा ना इंग्लिश, ये क्या है? हाँ, थ्री इडियट्स इन राजू फरहान। सलोनी लगता है मेरे डांटने के बाद भग गई। <laughs> कोई बात नहीं। हाँ भाई, तो यही चीजें आपको रैंकिंग में सीखनी है। तो शुरू करते हैं। कोई चिंता दुख परेशानी? अरे कंप्लीट करो मेरे सेंटेंस को, ऐसे मैं आपको इनएक्टिव ऐसे करके मैं सुनने नहीं दूंगा कि आप बढ़िया बोल दो, बोलो गुरुजी हम तो सुन रहे हैं। नहीं भाई, you will have to keep responding. ठीक है सलोनी बेटा, आपको डांटा नहीं था, जगाया था, गुस्सा मत करना। अगर बुरा लगा हो तो बड़ा भाई हूं मैं, सर तो मैं बोलता ही नहीं हूं, मुझे बोलो यार, सर की उपाधि मत दो, भैया बोलो, मैं ज्यादा उसमें खुश हूं। ठीक है, तो शुरू करें, शुरू करें। चलो भाई, कंपैरिजन से शुरू करेंगे, फिर से रैंकिंग पर डिस्कस करेंगे, क्योंकि कुछ लोग लेट सवेर आएंगे ही डांट सुनने मेरे से। ठीक है, ब्लड रिलेशन में अगर आपको कंफ्यूजन है तो शादी कर लीजिए, एचबी फैक्ट सबसे आसान तरीका है ब्लड रिलेशन से बचने का। <laughs> पिछली क्लास अटेंड कीजिए, पिछली क्लास में हमने वही डिस्कस किया था। अब देखो <clears throat> ये है कंपैरिजन का सवाल। क्या कह रहा है? पहला सवाल मैं करूंगा आपके लिए, चिंता मत करो, मैं करूंगा। ठीक है, क्या कह रहा है कि सती रेणु से बड़ी है, Sati is elder than Renu. अब आप जल्दीबाजी में क्या करते हो, क्योंकि आदत इस चीज की है, आप जल्दीबाजी में क्या करते हो, रंग बोलो, कौन सा रंग? आप जल्दीबाजी में ये करते हो, Sati is elder than Renu. मैं मना करूंगा, ये मत काम मत करना, ये काम मत करना। उसका आसान तरीका एक लाइन बना लेना, सती रेणु से बड़ी है तो ये हो गई सती, ये हो गई रेणु। तो क्या था, सती जो थी वो रेणु से बड़ी थी, पहला काम खत्म। दूसरा, Geeta is younger than Renu, Geeta Renu से छोटी है, गीता रेणु से छोटी है, तो ये जी गीता, ठीक है।
While Priya is elder than Sati, जबकि प्रिया जो है वो सती से लंबी है, ठीक है, जबकि प्रिया जो है वो सती से बड़ी है। सबसे बड़ा कौन? पापा, ओ मेरे पापा। आंसर पी, कहानी खत्म। सबसे बड़ा कौन? बोलो, किसी को कोई चिंता दुख परेशानी नहीं है? बोलो, किसी को कोई समस्या दुख परेशानी नहीं है? तो है ना आसान। अब ये टेक्निक अपनाते शायद आप परेशान हो जाते, ये अपनाइए लाइफ झिंगा लाला हो जाएगा। मेरा गारंटी है आपसे, मेरा वादा है आपसे। कोई समस्या? रोहित, काम चकाचक हुआ कि नहीं? काम चकाचक हुआ कि नहीं? ठीक है, एक सवाल मैं फिर से आपको करके दिखाता हूं, एक सवाल मैं फिर से आपको करके दिखाता हूं और एक बार इसको इन शॉर्ट रिपीट करता हूं। Sati is elder than Renu, Sati Renu से बड़ी है। Geeta is younger than Renu, Geeta छोटी है उससे। While Priya is elder than Sati, Priya Sati से बड़ी है, तो सबसे बड़ा कौन? कहानी खत्म। अगला सवाल मैं खुद से करूंगा, आप ध्यान से देखिए, बाकी लोग ट्राई कर सकते हैं जिनको समझ में नहीं आया, बोर्ड पे देखो। अमोंग फाइव बॉयज, पांच लड़कों में बसंत मनोहर से लंबा है, तो बसंत इज लंबा देन मनोहर, पहला काम खत्म। अच्छा भी है तो इन बातों का ध्यान देना, ठीक है, इंग्लिश हिंदी जैसे भी आप कर रहे हो। So Basant is taller than Manohar but not as tall as Raju, लेकिन बसंत राजू इतना लंबा नहीं है, मतलब लेकिन राजू जितना लंबा नहीं है, मतलब राजू बसंत से ज्यादा लंबा है। जयंत दत्ता से लंबा है, Jayant is taller than Datta. अब जयंत और दत्ता तो यहां है नहीं, कोई बात नहीं, इसी पे एक और लाइन बनाओ अलग इससे, और Jayant is taller than Datta, काम हो गया। Jayant is taller than Datta. बाद में समय के साथ हम इन दोनों को जोड़ लेंगे, चिंता मत करना। Jayant is taller than Datta but shorter than Manohar. अब आ गया, जयंत जो है वो दत्ता से तो लंबा है लेकिन मनोहर से छोटा है, तो इसको जोड़ के और मनोहर को थोड़ा और लंबा कर दो, काम खत्म। देखो एक लाइन पे आ गए सब कुछ। Who is the tallest in the group? R, R for कौन है? राजू। उत्तर आपके स्क्रीन पे। कोई चिंता दुख परेशानी किसी के मन में है तो बोलो, समस्या है किसी के मन में बोलो, ठीक है। एकदम बेसिक से चल रहे हैं, क्वेश्चंस विजिबल नहीं है, कमला रिफ्रेश कर लीजिए प्लीज। ये सवाल आप खुद से करेंगे, ये सवाल आप खुद से करेंगे, आपके पास कोई टाइमर नहीं दे रहा हूं मैं, कोई प्रेशर नहीं बना रहा हूं, बस आपको ध्यान से इस सवाल को करके मुझे इसका जवाब बताना है। ए राजू कोपरी तोड़ साले की आ... <laughs> राजू टॉप कैसे कर गया, शाम को बुलाना पड़ेगा। अगला सवाल स्क्रीन पे, अगला सवाल स्क्रीन पे, कौन देगा इसका सबसे पहला जवाब?
Hi Jagan, how are you? Please try to concentrate. Anshuman कह रहे हैं सी, मैं बाकियों का इंतजार करूंगा। अंशुमन मैं समझ गया, आप चार बार टाइप मत करो, स्पैम नहीं करने हैं। अनोनोमस कह रहे हैं सी, अंशुमन सी, अनो, अरे हो गया, प्लीज प्लीज अनोनो, अनोनोमस गधों की तरह बिहेव मत करो, अफसर बनना है तो अफसर की तरह बिहेव किया कर। बहुत सही। सो अंशुमन ने इसका पहला सवाल सही जवाब दिया है, बहुत बढ़िया। देखो Nikhilesh is taller than Arvind, Nikhilesh Arvind से लंबा है, तो निखिलेश जो है वो किससे लंबा है? अरविंद से लंबा है। Who is taller than Mahendra, और अरविंद से लंबा है और अरविंद महेंद्र के तुलना में लंबा है, तो महेंद्र यहां आ जाएगा, काम खत्म। Who is taller than Mahendra. Naresh is smaller than Suresh, Naresh जो है वो सुरेश से छोटा है, सुरेश बड़ा हो जाएगा, बट टॉलर देन निखिलेश। अच्छा अच्छा, देखो ये है निखिलेश, यही सब समस्या होती है परीक्षा में, एन से निखिलेश, एन से नरेश, अगर ध्यान नहीं दिया तो कहानी बिगड़ जाएगी। ठीक है राखी झा, गुड मॉर्निंग। तो फिर से Nikhilesh is taller than Arvind, who is taller than Mahendra. Naresh is smaller than Suresh, Naresh is smaller than Suresh, तो नरेश जो है वह सुरेश से छोटा है, तो फिलहाल मैंने सुरेश को ऊपर कर लिया है। ठीक है, फिलहाल मैंने सुरेश को ऊपर कर लिया है, बट टॉलर देन निखिलेश, लेकिन नरेश जो है वो निखिलेश से टॉलर है, तो इसको मैंने जोड़ लिया, कहानी एकदम सेट हो चुकी है। Who is the smallest, सबसे छोटा कौन? एम महेंद्र। कहानी में problem. Okay Naresh, nice to have you. भैया विजिबल नहीं है। रितेश भारद्वाज बेटा प्लीज पेज, पेज को रिफ्रेश कर लीजिए। ऋषभ भारद्वाज, क्या मैं सोच रहा हूं आप वही हो? विजिबल नहीं है, पेज को रिफ्रेश कीजिए, मेरे एंड से सब कुछ क्लियर है। I am impressed with you in first class today. Oh thanks a lot Ashu, thanks a lot. Okay so now talking about, अब मैं ये आशा कर सकता हूं कि सारे रेगुलर जिनको क्लास करना था वो सारे लोग सेशन में आ चुके हैं। क्या मैं ये आशा कर सकता हूं? तो अब हम शुरू करेंगे आज का काम रैंकिंग से, जो कंपैरिजन से ज़्यादा महत्वपूर्ण है, जो कंपैरिजन से ज़्यादा महत्वपूर्ण है और जहां आपको मेरी आवश्यकता होगी। कंपैरिजन में शायद आपको मेरी आवश्यकता ना हो, बट रैंकिंग में डेफिनेटली आपको मेरी आवश्यकता होगी। ठीक है, तो अब पीछे चलते हैं और सब समझते हैं कि भाई रैंकिंग होता क्या है। देखिए रैंकिंग को समझने के लिए, रैंकिंग को समझने के लिए जैसा कि मैंने आपको बताया, कि इसमें तीन प्रकार के क्वेश्चंस होते हैं। तो जरा आप सिर्फ सबसे पहली बात रैंकिंग क्या है सिर्फ ये समझ लेना तो आपका काम हो जाएगा। अब उसको समझने के लिए अभी मैंने आपको कुछ एग्जाम्पल्स दिया था, मैं उसको एक बार रिपीट करता हूं कि रैंकिंग क्या है जिसका इस्तेमाल आप अपने डे टू डे लाइफ में कर रहे हो, बस आपको पता नहीं है। जैसे कि ये उंगलियां कितनी थी, दस, लेकिन मैंने इसको कितना बनाया था, ग्यारह। कैसे बनाया था, ऐसे एक दो नहीं दस नौ आठ सात छः पाँच ग्यारह। तो उल्टा किसी भी चीज को गिने तो भाई क्या हो गए था, टोटल एक से बढ़ा था। फिर लड़के एक मजाक अपनी माँ से करते हैं, पिताजी से हिम्मत नहीं होती है, भाई बाप बाप होता है, वो मजाक ये होता है, स्कूल में रिजल्ट आया, मेरे साथ तो ऐसा खूब होता था, स्कूल में रिजल्ट आया, मैं घर गया मुंह लटकाया हुआ, मम्मी ने क्या हुआ नालायक, मम्मी को देख के खुशी हो जाती है। लड़कों के मन में ना माँ को देख के बहुत एक खुशी आती है। वही लड़कियों के साथ विपरीत है, लड़कियों को पिता से वो कनेक्ट होता है। तो मैं कहता था क्लास में सेकंड आ गया हूं, एकदम ऐसे अकड़ में, देखो स्टाइल देख रहे हो, ऐसे देखो टेढ़ा खड़ा होकर क्लास, अजय एकदम टेढ़ा गर्दन, अनिल कपूर, क्लास में सेकंड आ गया। मम्मी नालायक, पढ़ा तो था नहीं हरामखोर, आखिरी से सेकंड आया हूं, खाना खिला दो। अब देखो कहानी कहां से कहां, अब शुरू से सेकंड आना और आखिरी से सेकंड आना, और वही बात बापू को पता चल जाए, पिताजी वहीं से बाहुबली बन जाए, वो एक बार में दो चप्पल चलाएं और दोनों चप्पल मेरे सर पे। तो बस यही डिफरेंस होता है शुरुआत से फर्स्ट आना और आखिरी से फर्स्ट आने में, ठीक है। तो अब इस बात को समझने की कोशिश कीजिए कि मान लीजिए कि हमने आपको दिया कोई, क्या दिया, कोई पंक्ति, ये सब लिखते रहना है, इन शॉर्ट पंक्ति मत लिखना, पी लिख देना ताकि आप एक्टिव रहो, ठीक है। तो मान लीजिए कि हमने कोई लिया, पंक्ति लिया, कोई लाइन लिया, कोई रो लिया, कुछ भी ले लिया। अब सबसे पहली बात कि यहाँ पे कोई व्यक्ति था, तो किस व्यक्ति को उठाऊं मैं, प्रेम को उठा लूं, आकांक्षा को उठा लूं, आर्यन को उठा लूं, जितेंद्र को उठा लूं, कावेरी को उठा लूं, मैं किसी को नहीं उठाऊंगा, मैं अपने आप को उठ गया। कुशल यहाँ बैठा है, कौन यहाँ बैठा है भैया, कौन बैठा है यहाँ पे? कमेंट में मुझे जवाब चाहिए, जब मैं आधा अधूरी बात बोलूं आपको रिस्पॉन्ड करना होगा, ठीक है। तो यहां पे मैं बैठा हूं। अब जब आपने बाईं ओर से मुझे गिना, आप कहोगे बाएं दाएं मुझे कैसे पता चलेगा? तो जब कुछ ना कहा जाए तो हम ये मानते हैं कि इस लाइन पे हम ऐसे बैठे हैं, ऐसे करके, ठीक है। तो ये मेरा कौन सा हाथ, दाहिना, ये मेरा कौन सा हाथ, दाहिना। तो ये छोर को आप राइट कहोगे, ये छोर को आप राइट कहोगे, दाएं हिंदी में बोले तो, और इस छोर को आप बाएं कहोगे, इस छोर को आप लेफ्ट कहोगे, बायां, ठीक है। तो मैं यहां बैठा हूं, आपने मुझे जब बाईं ओर से गिना तो मुझे प, आपको पता चला कि मैं ग्यारहवें स्थान पे था, आपको यह पता चला कि मैं ग्यारहवें स्थान पे था। और दाईं ओर से जब आपने मुझे गिना तो आपको पता चला कि मैं पंद्रहवें स्थान पे था। आपको क्या पता चला, मैं पंद्रहवें स्थान पे था। और मैंने मैंने अब आपसे पूछ लिया कि इस पंक्ति में टोटल कितने लोग हैं, कुल कितने लोग हैं। अब एक सिंपल सी बात है, हमको गिनती गिननी है।
गिनती सबको आता है ना, कोई चिंता का बात तो नहीं है, काउंटिंग सबको आता है। तो एक सिंपल सी बात जरा सोचने की कोशिश करो कि मैं काउंटिंग कैसे करूंगा। मैं यहां से चलना शुरू किया, टुकड़ू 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 टुकड़ू, मैं कुशल तक पहुंच गया और मुझे यह पता चला कि बाईं ओर से जो कुशल थे, मतलब मैं था, वो ग्यारहवें स्थान पे था। कितने पे था? ग्यारहवें पे था। ज़्यादा तेज की मुझे आवश्यकता नहीं है, उत्तर मैंने आपसे नहीं पूछा है, मुझे सुन लीजिए। जब पूछूंगा टाइमर के साथ तब आप अपना कलाकारी दिखाइएगा। शुरुआत का आधा घंटा आप मुझे सुनेंगे प्लीज़, क्या पता आपको कुछ नया ट्रिक सीखने को मिल जाए। फिर मैंने अपने आप को दाहिने छोर से गिना, टुकड़ू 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 टुकड़ू, पता चला मैं पंद्रहवें स्थान पे हूँ, मतलब मैं यहाँ से पंद्रह हो गया। तो मैं बाईं ओर से ग्यारह, दाईं ओर से पंद्रह, तो आप कहोगे ग्यारह प्लस पंद्रह जोड़ देंगे छब्बीस, मैं कहूँगा सर फोड़ दूंगा, क्योंकि आप कुशल को मुझे दो बार गिन रहे हो। मैं <clears throat> मैं ही ग्यारहवां हूं, लेफ्ट साइड से I was the eleventh person, right side से मैं पंद्रहवां व्यक्ति था। मतलब आपने मुझे एक बार ग्यारह में गिरा और दूसरी बार पंद्रह में गिन लिया, तो एक बार आपको मेरा क्रम घटाना होगा और तब कहीं जाके आपको कुल मिल जाएगा जो हो जाएगा पच्चीस। मेरे लाल एवं लालियो, रैंकिंग एक ऐसा चैप्टर है जहां पे ऑप्शंस बहुत क्लोज होते हैं। अगर किसी क्वेश्चन का आंसर सही है पंद्रह तो ऑप्शन होगा बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, या फिर ऑप्शन होगा चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह। अब पंद्रह लाना मुश्किल है, या तो आप चौदह लाओगे या तो आप पंद्रह लाओ, या तो आप सोलह लाओगे। तो इस बात को समझो, इस बात को समझो कि गलती नहीं करना है, बहुत ध्यान से। और आप ये सोचेंगे ना हम नोट्स बना लेते हैं बाद में समझ लेंगे, नहीं हो पाएगा, क्योंकि आप बाद में देखोगे ना आप खुद कंफ्यूज रहोगे, या, या ये एक और दो क्यों लिखा था, ये ग्यारह क्या, तो ये सारी बात कोशिश कीजिए यहाँ पे समझने का, ठीक है। तो कुल कैसे निकाल लिया हमने, टोटल निकालने का एक बड़ा ही आसान सा मुझे तरकीब मिला कि किसी व्यक्ति का बाएं और दाएं से क्रम जोड़ करके, किसी व्यक्ति का बाएं और दाएं से क्रम जोड़ करके और उस क्रम में से एक घटा देंगे। क्यों एक घटाएंगे? क्योंकि बाएं में भी उस व्यक्ति को आपने जोड़ा है और दाएं में भी उस व्यक्ति को आपने जोड़ा है। तो एक कंडीशन बस होता है कि बाएं और दाएं हमेशा एक ही व्यक्ति का होना, ये बाएं और दाएं एक ही व्यक्ति का होना जरूरी है, ठीक है, जरूरी है। फिर से एक बार, कोई पंक्ति थी, यहाँ पे कोई व्यक्ति बैठा था, बाईं ओर से इसको गिना तो ग्यारह पे था, दाईं ओर से इसको गिना पंद्रह पे था। मुझे इस लाइन पे कितने लोग हैं ये निकालना था, तो मैं यहाँ से यहाँ गया ग्यारह, यहाँ से यहाँ गया पंद्रह। अब इसी व्यक्ति को मैं दो बार गिन रहा हूँ, एक बार ग्यारह में एक बार पंद्रह में, तो मैंने एक घटाया। तो आपको अगर कभी टोटल निकालना हो तो आप टोटल को क्या करेंगे, total is equal to left plus right minus one, कहानी कहानी खत्म, ठीक है। अब कुछ और बातें हैं, लेफ्ट राइट याद नहीं करना है, इमेजिन करना है। वैसे रैंकिंग क्रम व्यवस्था में हमेशा यही होगा, ये बायां छोर ये दाहिना छोर। और भी लेफ्ट राइट हो सकता है, जैसे कि मान लीजिए इस लाइन को, इसको मैं मिटा रहा हूं, ठीक है, इसको मैं मिटा रहा हूं। मान लीजिए कि इस लाइन को मैं सीधा लंबा कर दूं तो कुछ नहीं, टॉप बॉटम हो जाएगा या इनिशियल फाइनल हो जाएगा। तो इन बातों से आप कंफ्यूज मत होइएगा, इन बातों से आप कंफ्यूज मत होइएगा। कुल मिलाकर के क्रम में दो छोर की ही बात की जाती है। कुल मिलाकर के क्रम में क्या होता है मेरे लाल नीले हरे पीले की दो छोर की ही बात की जाती है। तो आप इसको ये भी कह सकते हो कि ये स्टार्ट है और ये लास्ट है, ये इनिशियल है, ये फाइनल है। और अगर इस लाइन को मैं ऐसा बना दूं तो भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ये टॉप हो जाएगा और ये बॉटम हो जाएगा, ये टॉप हो जाएगा और ये बॉटम हो जाएगा। ठीक है, तो विश्वास मानो सिर्फ इतने से काम से आप रैंकिंग के हर एक सवाल को बना सकते हो, कोई समस्या नहीं आएगा। इस क्लास को हफ्ते से इंतजार किया और 30 मिनट निकल गया, तो रानाज एजुकेशन अलार्म लगा के क्यों नहीं सोया था? रात में ही देख लिया करो कौन कौन सी क्लास करनी है। थोड़ा स्मार्ट काम करो, बेवकूफ़ों की तरह काम नहीं करना है। YouTube पे हर टीचर कहते हैं मेरी क्लास में आ जाना, सबकी क्लास में जाने की आवश्यकता नहीं है। इसमें मैं अपने आप को भी जोड़ रहा हूँ। मैंने शुरुआत में कहा अगर आपको रैंकिंग आता है, आपको सीजीएल का एग्ज़ाम देना है, आप मत अटेंड कीजिए क्लास। आपको रैंकिंग आता है, आपको सीजीएल का एग्जाम नहीं देना है, सीएचएसएल का देना है, आपको कॉन्सेप्ट बहुत क्लियर है, आप आधे घंटे बाद जुड़ जाइए, कोई दिक्कत नहीं है, तब तक मैं कॉन्सेप्ट डिस्कस कर लूंगा। तो थोड़ा स्मार्ट बनिए। तो क्या कीजिए ना, रात में ही ना सेट रिमाइंडर कर दीजिए, YouTube पे खोल के किन किन वीडियोस को करना है ना, आप रात में ही नोटिफाई भी नोटिफाई मी, तो क्लास से पहले आपको मिल जाएगा। सर मैं बीए कर रहा हूँ, पहले बात तो आ जाए मैं सर नहीं हूँ भैया हूँ, पहली बात, इतना इज्जत मुझे नहीं चाहिए, भैया ठीक हूँ मैं, बीए कर रहा हूँ और एसएससी कैसे मैनेज करूँ? बीए के साथ एसएससी मैनेज करना ही क्या है भाई, बीए कर रहा है मतलब तो कुछ भी नहीं कर रहा है, तो तेरे पास टाइम ही टाइम है एसएससी का, पर फिर क्या बच्चों वाले सवाल पूछ रहा है यार अजय, अब कहेगा मैं बच्चा ही हूँ, मैं मानता हूँ। तो बेटा कुछ नहीं, एक एक क्लास दो दो क्लास रेगुलर अटेंड करो, काम हो जाएगा, निश्चिंत रहो। आगे की बात करते हैं तो देखो, इससे भी एक महत्वपूर्ण बात पूरे रैंकिंग के लिए, सर्वस्व रैंकिंग के लिए एकमात्र बात वो है कि दो बातें होती हैं। एक ये होती है कि मान लीजिए कि यहां पे कोई व्यक्ति था, मैंने इस बार अजय को ले लिया क्योंकि बड़ा ही प्यारा सा जवाब सवाल उसने पूछा था, बीए कर रहा हूं, एसएससी कैसे मैनेज करूं, जैसे नासा का साइंटिस्ट है, एक स्पेस निकालने वाला हूं, समय नहीं मिल पा रहा है एसएससी के लिए। अरे मेरे लाल ला, लालियो, बी जब मैं बीटेक कर रहा था ना, मेरे पास टाइम ही टाइम था <laughs> समझ रहा है। देखो तो अजय है, तो मैंने ऊपर से जब देखा ना तो अजय आठवें स्थान पे था। जब मैंने टॉप से देखा तो अजय का रैंक, अजय का रैंक क्या था, आठवां था, उसका क्रम क्या था, आठवां था। अब मैंने ये सोचा कि यार अगर अजय आठवां है तो अजय के पीछे लोग कितने या अजय के ऊपर लोग कितने, तो भाई ये आठवां है मतलब यहां पे जो पर्सन होंगे वो सात होंगे या नहीं, तब तो अगला व्यक्ति आठवां है, मानते हुए क्या नहीं। अल्फा तुझे भी नहीं छोड़ा जाएगा, इसलिए दूसरों का मजाक उड़ाने से पहले ये सोच लो कि फिर भैया तेरा असर क्या करेंगे, ठीक है। और फिर ये मत कहना कि भैया आपने बताया नहीं, भैया आपको बता रहे हैं कि मैं उंगली कर सकता हूं, आप किसी और को नहीं करोगे, आपको मेरे से बात करनी है, आपस में नहीं, ठीक है। तो भाई किसी का रैंक अगर पता हो और उसके पीछे के लोग निकालने हो तो रैंक में से एक घटाना, आपको पर्सन मिल जाएंगे। रैंक में से एक घटाना, आपको पर्सन मिल जाएंगे। कहानी कहानी ठीक है बोलो, ठीक है। अब मान लो दूसरा सिचुएशन मैं कहूं, दूसरा सिचुएशन कि यहां पे जो पर्सन है ना, यहां पे जो पर्सन है वो है ग्यारह लोग, यहां पे कितने लोग हैं, अजय के नीचे ग्यारह लोग हैं। मुझे ये पता करना है कि अजय नीचे से कितने स्थान पे है। तो जरा सोचो, ग्यारह लोग हैं तो अगला व्यक्ति अजय है, पर्सन दिया है, लोग दिए गए हैं, ग्यारह लोग हैं तो अगला व्यक्ति अजय है, तो पर्सन में आप एक जोड़ दोगे आपको उसका क्रम मिल जाएगा। पर्सन में एक जोड़ दोगे आपको उसका क्रम मिल जाएगा, ठीक है। वीडियो को शुरुआत से देखो मिस्टर रॉय, सारी बातें शुरू में बताई हैं। तो ये सबसे ही महत्वपूर्ण बात है आपके एग्जाम के लिए। अगर किसी का क्रम पता हो तो एक घटाना उसके पीछे के लोग मिलेंगे, अगर लोग पता हो एक जोड़ना उसका क्रम मिलेगा। तो इसी एक को संभालने में जिंदगी निकल जाएगी। सही बात है, शादी हो जाएगी ना, लड़के अपनी पत्नियों को संभाल रहे होंगे, लड़कियां अपने पति को संभाल रहे होंगे, मतलब एक को संभाल लिया लाइफ झिंगा लाला, नहीं तो जिंदगी भर सर पीटते रहना, कष्ट में रहना। और रैंकिंग के साथ भी वही है। अभी मैंने आपको बताया अगर सही उत्तर पंद्रह होगा तो ऑप्शन होगा चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह। अब आपका चौदह आ जाएगा, सोलह आएगा, बस पंद्रह क्यों नहीं आता है? बस आपको ये समझना है कि कहाँ पे उस एक को जोड़ना है और कहाँ पे घटाना है। याद करोगे समस्या में रहोगे, याद मत करना, समझने की कोशिश क्या करना है, करना है, समझने की कोशिश करना है, ठीक है। तो इस बात पे फिर से आ जाइए कि अगर किसी व्यक्ति का मुझे बाएं और दाएं से दोनों ही छोर से क्रम पता हो, दोनों ही छोर से क्रम पता हो, तो आप उसका बाएं और दाएं से क्रम जोड़ के एक घटाएंगे। क्यों एक घटाते हैं आपको पता है, फिर मत कहना कि भैया आपने बताया नहीं, भैया बता रहा है, ठीक है, क्योंकि बाएं और दाएं में उसको आप जोड़ चुके होते हैं। अब इसको थोड़ा सा अगर हम घुमाते हैं, इसको हम थोड़ा सा घुमाते हैं कि अब मैं आपको कह रहा हूं कि भाई इस पंक्ति पे ना टोटल उनतीस लोग हैं। अब मैं आपको कह रहा हूं कि टोटल उनतीस लोग हैं। हाँ ठीक है विक्रांत, अपना काम कर, ज्ञान मत दे, तो चल। टोटल कितने हैं? उनतीस हैं। तो यहां से मैंने विक्रांत को ले लिया, जाने वाला है ना, जाने वाले को कौन रोक सकता है। यहां से मैंने विक्रांत को ले लिया। अब मुझे यह पता चला कि विक्रांत बाईं ओर से ग्यारहवें स्थान पे है। विक्रांत बाईं ओर से क्या है?
ग्यारहवें स्थान पे। त्रिलोक भाई विक्रांत मस्ती मार रहा था, जैसा आपको सही लगे आप कीजिए, कोई समस्या नहीं। अब मुझे यह पता करना है कि विक्रांत दाईं ओर से कितने स्थान पे होगा। अब जरा फॉर्मूला पे वापस आओ। आपके पास क्या है? आपके पास टोटल है, आपके पास लेफ्ट है, क्या आप राइट नहीं निकाल सकते हो? अरे बोल हाँ या हाँ या ना, मुझे कमेंट में दिखते रहने चाहिए। एच या एन ये लिखना है, हाँ या ना, एच या एन। जब मैं वो बोलूँ आपके सेंटेंस को पूरा करना है आपको, ठीक है, इनएक्टिव नहीं। तो टोटल पता है, टोटल पता है उनतीस, लेफ्ट से पता है ग्यारह, राइट से निकालना है, तो कौन सी बड़ी बात हो गई, माइनस इधर को भेज दो, माइनस वन हो जाएगा प्लस वन और माइनस लेफ्ट। कहानी कहानी खत्म, कहानी खत्म। तो बस यही काम जुगाड़ यहाँ पे लगा देंगे। हमको राइट से निकालना था, कोई चिंता की बात नहीं। राइट से निकालने के लिए टोटल को up to formula total plus one और दिए गए क्रम को घटा लेंगे तो हो जाएगा उन्नीस। अब आप कहोगे यार भैया ये ठीक नहीं है, अभी बोला एक फॉर्मूले से पूरी रैंकिंग बनेगा, अब दूसरा फॉर्मूला लिख दिया, मजाक था, इसकी जरूरत नहीं है। उंगलियां कितनी, फिर से वापस आ जाओ, उंगलियां कितना था दस, उल्टा गिनते थे कितना बनता था ग्यारह, ठीक है। तो आज से इस बात को अपने दिलो दिमाग में रख लो, दिल में तो कोई और भी है ना, उसको बोलो कि भाई ये बात तुम अपने गोदी में रख लो ताकि मुझे जब मैं भूलूं बताते रहना। वो ये बात कि विपरीत दिशा में, ध्यान से सुनेंगे मजाक नहीं, विपरीत दिशा में जब भी आप किसी को गिनते हैं तो टोटल की संख्या एक बढ़ जाती है। देखिए मैं उंगलियों को उल्टा गिन रहा था, दस नौ आठ छः, दस नौ आठ सात छः विपरीत दिशा में, तो मैं ग्यारह बना दे रहा था। तो बस यही बात याद रखेंगे कि अपोजिट डायरेक्शन में, जैसे इधर से क्रम दिया है इधर से निकालना है तो ये विपरीत हो गया, तो टोटल को एक बढ़ाएंगे और दिए गए क्रम को घटाएंगे और सही उत्तर, सही उत्तर पाएंगे। काम खत्म। हाँ या ना बोलते जा, हाँ या ना बोलते जा, सोच विचार कर लो। रिपीट करूंगा लेकिन उससे पहले मैं रिक्वेस्ट करूंगा सोच लीजिए। नहीं, हर सब्जेक्ट में पास होना जरूरी नहीं है, और कितने कितने मार्क्स के होते हैं ये सारी के वीडियो मैंने बना सक बना रखा है, आप देख लीजिए उसको। सेम चैनल पे वीडियो बना रखा है Reasoning को लेकर के, आप देख लीजिए। कोई बात नहीं, मैं रिपीट करता हूँ। सभ्या सांची, तुम लेट हो मुझे पता है, और चुपके से जो बैठे हो ना, कुछ बच्चे ऐसे होते थे क्लास में लेट आते थे, बड़े शरीफ बन के एकदम कोने में छुप के बैठ जाते थे। सर आपने एकदम सीरियस देखो, सीरियसनेस देखो, सर आपने क्या बोला ना, ये पॉइंट मैं नहीं समझ पाया। अरे मेरे लाल एवं लालियो, तू कुछ नहीं समझा क्योंकि तू लेट आया है। <laughs> फिर से सुनो, फिर से सुनो दूसरे एग्जाम्पल के साथ। अब मैंने फिर से आपको दिया टोटल। अब मैं कह रहा हूं ना कि इस बार टोटल आपके पास उन्नीस लोग हैं। इस पंक्ति में ध्यान से सव्यसाची बेटा, टोटल उन्नीस है। अब यहां से ले आया मैं सव्यसाची को, जिसका क, जिसका क्रम ना बाईं दाईं ओर से, जिसका क्रम दाईं ओर से कितना था, नौवा था। इधर से पता है मुझे, इधर से निकालना था कि इधर से इसका क्रम क्या होगा।
तो बस वही बात, यहाँ पे आपको क्या पता है, यहाँ पे आपको ये पता है, टोटल पता है, आपको राइट पता है, लेफ्ट निकालना है। तो फिर से वही बात, माइनस वन प्लस वन और माइनस राइट। फिर कहोगे फिर यार तीसरा फॉर्मूला लिख दिया, मजाक बना रखा है, तो मत करो मजाक, ये आ जाओ। आपको टोटल पता है, उंगलियों का टोटल पता था दस, उल्टा गिना था उंगलियां हो गई थी ग्यारह, टोटल पता है उन्नीस, इधर से जो गिना कैलकुलेट करना है, हकला जाता हूं कभी कभी, ठीक है, इस पर एक कहानी है मैं बताऊंगा। <laughs> तो इधर से तो left is equal to total plus one, और फिर दिए गए क्रम को घटा लो, वो ग्यारहवें स्थान पे है। उत्तर प्राप्त, उत्तर प्राप्त, खुश रहो छोटे। तो बस इतना सा खेल है, बस इसी को घुमा फिरा रहे हैं। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है, इतना समझ में आ गया, रैंकिंग में कोई परेशानी नहीं होगी, ठीक है। अब हकलाने वाली बात है ना, एक मूवी आई थी अजय देवगन की, अक्षय खन्ना की और उर्मिला मातोंडकर की, ठीक है, दीवानगी शायद, दीवाने या दीवानगी कुछ। तो उसमें आपने, अगर आपने देखा होगा ना, अजय देवगन ने बहुत अच्छा रोल किया। वैसे Akshay Khanna is a very superb actor, अभी फिर से उनकी एक मूवी आई है साथ में, दृश्यम टू। तो उसमें ना मैं अजय देवगन का बहुत बड़ा फैन हूँ लिटरली, मतलब अब वो वाले अजय देवगन का नहीं है सब बाल गिराए हुए, दो घोड़ों पे, दो मोटरसाइकिल पे, दो कार पे सवार, नहीं, जो बाद में उसने एक्टिंग शुरू की ना, जब बाल वाल थोड़ा सही कर लिया, तो उसमें ना उसने ये ट्रेंड लाया था ना कि हल्का सा ना रुक रुक के हकला हकला के बोलता था ऐसा। तो मैं उस टेंडर एज में था ना, तो मैं उस बात की प्रैक्टिस करने लगा। <laughs> देखो मैं उसकी प्रैक्टिस करने लगा, और संयोग ऐसा हुआ कि मैं फिर कभी-कभी लिटरली, अभी जैसे मैं जानबूझ के नहीं किया, अभी मैं लिटरली वो हो गया था, बोलने में लड़खड़ा सा गया था, वो आदत मैंने बना ली, अब इससे मैं दूर ही नहीं जा पा रहा हूं। तो जो अच्छी लगती हैं वो जरूरी नहीं है वो चीजें अच्छी हो। अगर आपको क्लास ना बहुत मजेदार लग रहा है, मतलब मजेदार इन द सेंस ना कि हर सवाल बन रहे हैं, अगर किसी भी क्लास में आप जुड़े और आपको लग रहा है हर सवाल बन गए, तो आप गलत क्लास में थे, फिर आपने सीखा क्या? कुछ नहीं सीखा। आप क्लास में खुश हैं, परीक्षा में रोएंगे, क्लास में परेशान हो रहे हैं, चिढ़ रहे हैं टीचर को, मुझे क्या पढ़ा रहा है यार, कुछ समझ में नहीं आ रहा है, सवाल ही नहीं बन रहा है, अभी सीखा था फिर दूसरा टाइप का क्वेश्चन दे दिया, एग्जाम में खुश हो जाओगे, इस बात को याद रखना। So you need to come out of a comfort zone if you want to succeed, if you want to want to flourish in your life. अगर आप चाहते हैं अपनी जिंदगी में उन्नति करें, फ्लरिश करें, आपको आराम से बाहर आना पड़ेगा, there is no way out. भैया Reasoning को पेपर बहुत टफ आती है सीजीएल के एग्जाम में, ऊपर टाइम बहुत कम मिलता है, ऐसा क्यों भैया? अब इतना विश्लेषण बाद में करेंगे, अभी सवाल पे आते हैं। तो भाई अब सवाल की बात करते हैं, कंपैरिजन हमने सीख लिया है।
ये सवाल जो है इसको अगर मैं उड़ाना चाहूं तो मैं बहुत इजीली उड़ा दूंगा क्योंकि हमारे पास सारी बातें हैं। Arun rank 17 in a class of 31 student, total बोल रहा है 31, अरुण का रैंक भी बोल रहा है मतलब पंक्ति है, और टोटल कह रहा है 31। Arun rank 17 in a class of 31। अब रैंक 17, अब लेफ्ट राइट बोला ही नहीं। अब एक बात बताओ, अगर मैं कहता हूं कि 50 लोगों की कक्षा में आप थर्ड आए तो मतलब आप शुरू से थर्ड आए हैं ना। फर्स्ट कौन है? तो आखिरी वाला कभी आज तक क्लास में खड़ा हुआ है? टीचर आए, हाँ भाई इस बार कौन फर्स्ट आया? लास्ट वाला खड़ा हुआ, गुरुजी हमें मार चप्पल, आखिरी है तू गधे। हमेशा फर्स्ट मतलब शुरुआत से। जो तो जब रैंक बोला ना, मतलब स्टार्टिंग से वो सत्रहवें स्थान पे है, तो पूछता है आखिरी से क्या होगा, कोई फॉर्मूला की जरूरत नहीं, इधर से पता है, इधर से निकालना है, टोटल पता है। यही सीखा है कि टोटल को एक बढ़ाना है और फिर दिए गए क्रम को घटाना है और उत्तर पा लेना है। बोलो हाँ कि ना, बोलो हाँ कि ना। और नहीं फॉर्मूला चाहिए तो फिर भाई कहानी वही हो जाएगा, right is equal to total plus one minus left, total plus one minus left. Tension, समस्या, दुख, दिक्कत, समस्या, समस्या है नहीं है, जल्दी टाइप करके बताओ। है नहीं है। अगला सवाल बहुत ही आसान, उड़ा दो। सेम टाइप का क्वेश्चन, सेम टाइप का क्वेश्चन। हाँ बस इन शॉर्ट, पूरा लिखने की जरूरत नहीं है। एन मतलब नहीं है, एच मतलब है। क्या हाल है तुम्हारे? ठीक को टी, मैं समझ जाऊंगा, मैं समझ जाऊंगा, आप उसका चिंता मत करो। बहुत सुंदर, बहुत सुंदर, अधिकांश लोगों ने इसके सही जवाब उड़ा दिया। Amar rank is tenth in a line containing 50 member. Amar का रैंक 10 है, मतलब रैंक है मतलब शुरुआत से। टोटल दिया है 50, इधर का निकालना है, इधर दिया है। राइट इज इक्वल टू हो जाएगा 50 प्लस 1 माइनस 10 होता है 41। कहानी, कहानी खत्म, कहानी खत्म। अगला सवाल, घबरा मत जाना, घबरा मत जाना कि ये अचानक से क्या हो गया यार, इतना बढ़िया माहौल चल रहा था, इतना लंबा चौड़ा कैसे सवाल हो गया। बहुत ही प्यारा सा सवाल है, पढ़ेंगे थोड़ा, अब आपको लेवल भी बढ़ाना। बिहार से कौन कौन है भाई? मैं हूँ कृति, कृति जायसवाल, मैं हूँ बिहारी। बढ़ते चलो, रुकना नहीं है, थकना नहीं है, रिस्पॉन्स कम नहीं होने चाहिए, क्लास में बरकरार रहना चाहिए। कौन देगा इसका सही जवाब? सर प्लस वन करने का लॉजिक क्या है, प्लीज एक्सप्लेन। जगदीश, जगदीश, सर फोड़ दूंगा मैं तेरा, सर फोड़ दूंगा मैं सही में। एक तो तू समय पे आया था, लेट भी नहीं है। ये कितनी उंगलियां थी याद कर, यही एग्जाम्पल याद रखना। ये उंगलियां बेटा थी दस, तो उल्टा जब गिनते हैं ना तो ग्यारह हो जाती हैं। मतलब किसी भी चीज को विपरीत दिशा में गिनोगे, इधर से पता है इधर से गिनना है तो ये विपरीत हो गया, तो टोटल को एक बढ़ाया जाता है और फिर दिए गए क्रम को घटाया जाता है। ये इस फॉर्मूला पे काम को हो रहा होता है, right is equal to total plus one minus left. ठीक है, टेंशन मत ले जगदीश, बस एकाग्रता के साथ सुन। मैं नहीं कह रहा हूं कि एक बार में समझ जाओगे, गलतियां होंगी, उसके लिए परेशान नहीं होना है। अन्नू क्या हो गया, क्यों गुस्से में हो? उत्तर आने शुरू। हिमांशी सी कह रही हैं और आपका गलत जवाब है। एबीसीडी की आदत डाली आंसर में। Nisha, in a class Ina rank eighteen from top and thirty nine from bottom. एक कक्षा में, एक कक्षा में किसी परीक्षा में पास होने वाले, पर समझिए पास होने वाले वालों में ईना का ऊपर से अठारहवां था और नीचे से उनचासवां था, उनचालीस था। तो ये भाई पास होने वाले हैं, ऊपर से ईना जो थी वो अट्ठारह स्थान पे थी और यहाँ से जो थी वो उनचालीस स्थान पे थी। ठीक है, तो यहाँ से मैं टोटल पास निकाल सकता हूँ। वो कैसे निकालूंगा? उनचालीस प्लस अट्ठारह माइनस एक, फिर से total is equal to left plus right minus one. ठीक है, तो अब इसको जोड़ लेंगे तो जहां तक मुझे लगता है अड़तीस, आठ आठ सोलह हासिल एक और छप्पन, मतलब टोटल कितने लोग हो गए? छप्पन लोग हो गए। ठीक है, पहला काम खत्म। भैया राजपाल मुझे I love you बोलने के लिए बोल रहा <laughs> अब अनु मेरे पे गुस्सा होगी कि <laughs> मैंने भैया को ये कंप्लेंट किया, भैया हंस रहे हैं। हाँ भाई राजपाल, ब्याह करवा दूं तेरा, जल्दी बोल बोल, ब्याह करवाऊं? किधर है यार राजपाल, मुझे दिखे तब तो मैं उससे कुछ बात करूं। अरे चिंता मत करो, मैं हूं, आप घबराओ मत, मैं हूं। अभी राजपाल कहाँ, अभी आने दो उसको, फिर उससे बात करेंगे, जरा इसको निपटा ले। अब ये छप्पन लोग जो है ना बेटा, वो टोटल पास वाले हैं। फिर कहता है दस विद्यार्थी परीक्षा में नहीं बैठे हैं और चार फेल हो गए, कक्षा में विद्यार्थियों की कुल संख्या, तो दस इसमें जोड़ेंगे जो नहीं आए थे, नहीं बैठे थे, और चार वो जो फेल हो गए। तो पूरा जवाब सवाल नहीं पढ़ोगे तो इसी तरीके से गलती होता चला जाएगा। राजपाल कहाँ है तू? काम चकाचक, बहुत अच्छा त्रिलोक, बहुत सुंदर। अगला सवाल, फिर से मत घबराइएगा, फिर से मत घबराइएगा, बहुत ही आसान। हर एक सवाल कुछ नया दिखाने की कोशिश कर रहा हूं, हर एक सवाल में आपको मैं कुछ नया दिखाने की कोशिश कर रहा हूं। थोड़ा बरकरार रखिएगा स्पीड आखिरी तक, तकरीबन दो घंटे का मुझे समय दीजिए। रैंकिंग कंपैरिजन उड़ा दोगे आप, मतलब कलम रोक दोगे परीक्षा में, इसका वादा है मेरा आपसे।
इसका वादा है मेरा आपसे। अगला सवाल स्क्रीन पे। भाग गया राजपाल। <laughs> अरे ना ना, <laughs> अरे वो मजे लेने आया था। देखिए अनु बेटा, ऐसे चीजें ना, मतलब जो परेशानी आपको आपने फील किया ना, ये बहुत कॉमन है, कोई ये नहीं है, बहुत कॉमन है। तो हमें लड़ना होगा, हमें आवाज उठानी होगी। डर किस बात पे जाते हो? बोल दे नहीं बोलूंगी, क्या कर लेगा? डरना किस बात पे है भाई? लड़कियां अपनी ताकत को जान लें, क्योंकि नारी से ताकतवर इस दुनिया में कोई है ही नहीं। नारी से ताकतवर इस दुनिया में कोई है ही नहीं। कहा जाता है, स्टडीज कहती हैं कि जब एक नारी किसी को जन्म दे रही होती है ना, तो इतना दर्द होता है, जैसे हमारे शरीर में 206 हड्डियां हैं ना, सारी तोड़ दी जाए ना, उतना दर्द होता है, तब भी वो उसको सह के और इस दुनिया को आगे बढ़ा रही है। तो भाई आपसे मतलब नारी से बड़ा, माँ से बड़ा योद्धा इस दुनिया में कोई होता ही नहीं है। ए बहुत सुंदर, आभा दाहिने छोर से 40वें पे और बाएं छोर से 95 पे, कोई चिंता का बात नहीं है। आभा 40 फ्रॉम राइट और 95, तो आभा यहाँ इधर से 40, इधर से 95। आभा के बारे में लेफ्ट राइट से पता है, टोटल निकाल लेंगे, लेकिन अभी रुक जाओ। Vijay is 52nd position from left, ठीक है, तो यहाँ से सबसे पहले टोटल निकालते हैं, 95 प्लस 40 माइनस 1, 135 माइनस 1, टोटल हो गए 134। अब Vijay is 52 position from left of the row, तो विजय कितने पे है? 52 पोजीशन पे है। तो कहीं पे मान लीजिए विजय यहाँ है, 52 पे है, पूछा है इधर से विजय क्या होगा, तो बस वही टोटल पता है, इधर से पता है, इधर से निकालना है। कितनी बार बताऊं, क्या करोगे? टोटल को एक बढ़ाओगे, दिए गए क्रम को घटाओगे। 135 माइनस बावन, तीन आठ तिरासी, उत्तर आपके स्क्रीन पे। कोई चिंता का विषय, किसी के मन में कोई दुविधा, दुक्कत, दुख, परेशानी? मुझे भी SSC Wallah पे मैथ्स पढ़ाना है। पहले अंशुमन अपना पढ़ लीजिए। मैं नहीं कह रहा हूँ आप गल खराब मैथ्स पढ़ाते होंगे, अच्छा पढ़ाते होंगे, लेकिन यहाँ पे आने का कुछ क्राइटेरिया होता है। अगर आप उस क्राइटेरिया में होगे तो आपको सामने से कॉल चला जाएगा, आपको ढूंढना नहीं पड़ेगा, लोग आपको ढूंढ लेंगे, ठीक है। अगर आप में उसमें हुनर है ना, तो सामने वाला आपको ढूंढ लेगा, आपको ढूंढने की जरूरत नहीं होती। अगला सवाल स्क्रीन पे है। अगला सवाल डायरेक्ट रैंकिंग कर रहे हैं, बेसिक बेसिक सवाल, कोई समस्या नहीं होनी चाहिए इनमें। पता नहीं हम इंसान हैं या पाकिस्तान, एग्जाम में भी हारता हूँ, प्यार में भी। <laughs> ये बढ़िया था आरुष। <laughs> अगला सवाल स्क्रीन पे, कौन देगा इसका सबसे पहला सही जवाब? इतना समय क्यों लगा रहे हो?
हाँ हाँ मैं सवाल दे करके बीच में बोलता रहूंगा, पता है आप इससे डिस्ट्रैक्ट होते हो, आप कंसंट्रेट नहीं कर पाते हो। ये एक प्रैक्टिस है, मेंटल गेम है, मेंटल एक्सरसाइज है जो आपको करना जरूरी है, तभी आपका एकाग्रता डेवलप होगा। इतना समय नहीं लगना था इस सवाल में, मुझे मजा नहीं आ रहा है। कमेंट सेक्शन रुका हुआ क्यों है? रिट्स ऑफिशियल 21 कह रहे हैं और आपने बिल्कुल गलत जवाब दिया है। क्या बोलूं यार, गधा भी बोलने में मुझे शर्म आ रही है कि 21 ऑप्शन में भी नहीं है। देखिए घबराइए मत, in a class of 40 student, 40 विद्यार्थी की क्लास में टोटल दिया है 40। Roshan is 8th position from top and Karan is 13th position from bottom. तो रोशन जो है वो टॉप से 8th position पे है, रोशन जो है वो टॉप से 8th position पे है और करण जो है, और करण जो है वो बॉटम से 13वें पोजीशन पे है। पहला काम ठीक है कि नहीं? पहला काम ठीक है कि नहीं? अरे हाँ या ना बोलते रहे। So Roshan is 8th position from top, Karan is 13th from bottom. Um, Umesh is exact middle position between them. इन दोनों के बीचों बीच कौन बैठा? उमेश। दाल नहीं, अरे वो एक कहावत है ना, दो प्रेमी जोड़े के बीच दाल कबाब में हड्डी, ये कबाब में हड्डी आ गया। What is position of Umesh from bottom? Umesh का अंत से पोजीशन क्या होगा? अब देखो ये समझने की कोशिश कीजिए कि प्रोसेस क्या होगा इसको बनाने के लिए। अरे बिल्कुल आकांक्षा सर, नाम सर नेम क्वेश्चंस में काफी नहीं आता है, सर नेम क्वेश्चंस में कभी नहीं आता है। अच्छा आकांक्षा मैं ले आ दूंगा, चिंता मत करो। हाँ तो सबसे पहले इस बात को समझो कि उमेश जो है ना दोनों के बीचों बीच बैठा है, तो मुझे सबसे पहले बीच के लोग पता करने होंगे। मुझे सबसे पहले क्या करना होगा? बीच के लोग, तभी तो मैं बीचों बीच इन दोनों के बीचों बीच उमेश को बिठा पाऊंगा। ठीक है, मैं कोई फॉर्मूला नहीं बता रहा हूं, मैं बस ये बताने की कोशिश कर रहा हूं कि इस बीच के लोग को कैसे निकालेंगे। देखो ये लाइन कितना है ये बताओ, ये जो लाइन मैंने बनाया ये लाइन कितना है? ये देखो इसके बराबर लाइन है ना, मतलब ये लाइन कितना है? टोटल है। तो अगर इस टोटल लाइन में से, मतलब मैं मिडिल निकालना निकाल रहा हूं, मैं क्या निकाल रहा हूं? मध्य निकाल रहा हूं। तो अगर इस टोटल वाली लाइन में से, मतलब इस 40 में से अगर मैं, अगर मैं इसको हटा दूं और इसको हटा दूं तो देखो ये लाइन कितना बचा। ये मैंने 8 को हटा दिया और ये मैंने 13 को हटा दिया, तो ये लाइन बीच का हिस्सा बचा ना, डायग्राम देख लो। ठीक है, तो फिर यहां से आपको टोटल मिल जाएगा कि 40 माइनस 21 होते हैं 19, मतलब यहां पे बीच में 19 लोग हैं। यहां पे बीच में कितने लोग हैं? 19। अब उन्नीसों के बीचों बीच कौन बैठा है? उमेश बैठा है। उन्नीसों के बीचों बीच कौन बैठा है? उमेश बैठा है।
हाँ, तो 1900 के बीचों बीच तो आपको अजय देवगन को याद करना होगा। 19 के बीचों बीच बैठना है तो 9 को यहां बिठा दो, 9 को यहां बिठा दो और मास्टर साहब रहेंगे यहां ऐसे एकदम। अजय देवगन का देखा ना एंट्री, पहला मूवी फूल और कांटे, दो मोटरसाइकिल पे ऐसे पैर करके आ रहा था, फिर घोड़ों पे आया, फिर कार पे आया। तो 19 के बीचों बीच मतलब 9 को इधर, 9 को इधर, बीच में एक कहानी सेट, बीच में एक कहानी सेट। हाँ या ना? अरे हाँ या ना? ठीक है, मतलब क्या है कि 9 लोग यहां हैं, 9 लोग यहां हैं, काम सेट है। अभी भी ये बात नहीं समझ में आया, फिर से शुरू से सुनते हैं। रोशन 8 पे था ऊपर से, करण नीचे से 13 पे था, उमेश दोनों के बीच बैठा था। उमेश का क्रम नीचे से पता करना है। इस बात को पता करने के लिए हमें सबसे पहले बीच के लोग निकालने थे। बीच के लोग निकालने के लिए मैंने टोटल वाली लाइन 40 में से ऊपर का हिस्सा 8 हटाया, नीचे का हिस्सा 13 हटाया, तो हमको मिल गया बीच का हिस्सा 19। अब 19 के बीचों बीच बैठा है कौन? उमेश। मतलब 19 को दो हिस्से में आप बात भागते हो, बांटते हो तो 9.5 आता है। अब कोई 9.5 पे नहीं बैठेगा, मतलब इस 9 को लेना, 9 इधर बैठ जाएंगे, 9 इधर बैठ जाएंगे और बीच में हमारा उमेश हो जाएगा। अब हमको ये पता लगाना है कि उमेश नीचे से कितना है। तो जरा सोचो, नीचे से मैं चला टुकड़ू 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 13, करण बोला भैया मैं 13 पे हूं, आगे बढ़ जाओ। यहां 9 लोग थे तो 13 और 9, 13 और 9 होते हैं 22, मतलब यहां तक उमेश के जस्ट पहले तक 22, तो उमेश अगला व्यक्ति हो गया 23, क्योंकि अभी मैंने आपको बताया था पर्सन प्लस वन होता है रैंक, पर्सन प्लस वन होता है रैंक। वैसे अच्छा नहीं लगा, कोई चिंता का बात नहीं है। इनके इनके बीच 9 लोग हैं, मतलब यहां से यहां इसका क्रम हो जाएगा 10, क्योंकि लोग प्लस एक होता है क्रम, तो 13 और 10 23, कहानी खत्म। भैया जो आप पढ़ा रहे हो उसके क्वेश्चंस कहाँ मिलेंगे प्लीज बता दो। ये क्वेश्चंस तो दे ही रहा हूँ, chapter wise previous year question bank में मिल जाएगा, chapter wise previous year question bank. काम सेट है, चकाचक है कि नहीं? काम सेट है, चकाचक है कि नहीं? मैं कभी जोर से बोलता हूं बफरिंग होने लगता है। <laughs> वो जोर से बोलना पड़ता है ना आपको जगाने के लिए। हाँ कूलर है ना, बहुत अच्छा। तुषार को कूलर का सही स्पेलिंग पता है। देखो आप लोगों को लगता है ना कि कूल का स्पेलिंग ये होता है, ये गलत स्पेलिंग है, के डबल ओ एल होता है। आप लोगों को लगता है ना कूलर का ये होता है, ये भी गलत है, के डबल ओ एल ई आर होता है। जो इंग्लिश के मास्टर सुन रहे होंगे ये Reasoning बोलेंगे ये Reasoning का मास्टर पागल हो गया है। ये भाई बिल्कुल सही स्पेलिंग है, लेकिन क्लास में ये स्पेलिंग चलेगा। क्यों? क्योंकि मेरा नाम कैसे है, मेरी क्लास मेरा rules, my class my rules, simple सी बात है। और जब भी मैं पूछूं क्या यह कूल प्लस क्लियर है क्या, क्या यह कूल प्लस क्लियर है क्या, तो कूल प्लस क्लियर बन जाएगा कूलर, कूल प्लस क्लियर क्या बन जाएगा कूलर। भैया क्वेश्चन बैंक कहाँ मिलेगा? मार्केट में, मार्केट में ऑनलाइन में मिल जाएगा। अगला सवाल उड़ा दो, उड़ा दो।
कूलर क्या है? कूल प्लस क्लियर, कूलर हो जाता है। अरे मजाक था, सीरियस मत हो जा। हाँ ये भी बढ़िया है विशाल, ये भी बढ़िया है विशाल। अगला सवाल, बहुत ज्यादा समय है। अनुराग ने पहला सही जवाब, बहुत सुंदर। राम्या रैंक ट्वेंटी। अब डायग्राम नहीं बनाना है, अब कुछ उस तरीके से भी प्रैक्टिस करना है। एनोनोमस क्या कर रहा है उस तरीके से प्रैक्टिस करना है जैसे आपको परीक्षा में इस क्वेश्चन को करना है। तो यदि छियालीस छात्र में राम्या का क्रम बाईस था तो अंतिम छोर से क्या होगा? सिंपल, छियालीस प्लस एक सैंतालीस, सैंतालीस माइनस बाईस पच्चीस। क्या समस्या हो गई भाई, क्या समस्या हो गई बताओ? डायग्राम की जरूरत नहीं है। ये कौन आया है भाई? पैस सिक्स फन न्यू और डेटिंग फॉर ऑल। अरे भाई यार मजा सा आ गया यार, स्वाद आ गया तेरे आने से भाई। सब लोग इसको हेलो बोल दो, सब लोग इसको हेलो बोल दो। <laughs> अगला सवाल स्क्रीन पे आ जाइए। अगला सवाल, काम चकाचक चाहिए भाई, काम में कोई कमी नहीं होनी चाहिए। ओए आर्यन शर्मा, स्वीटी राजपूत को हेलो नहीं बोलना था, अभी भाई बहन का रिश्ता नहीं बनाना है। हेलो पीयूष, लेट हो, समय पे आया करो। अच्छा आज मेरा हेयर स्टाइल आप लोगों ने देखा है? बाल उड़ गए हैं तो क्या हुआ, अब भाई खानदानी है, दादाजी के भी उड़े थे, पिताजी के भी उड़े हुए हैं, चाचा जी के भी जा रहे हैं, चले ही गए ऑलमोस्ट, मेरे भी जा रहे हैं, लेकिन स्टाइल में कमी नहीं होगा। अब देखो इसका सही जवाब मुझे अभी तक किसी ने नहीं दिया है। त्रिलोक आप कहेंगे मैंने दिया, मैं नहीं मानूंगा, क्योंकि बेटा मैं बार बार कह रहा हूं आदत डालो ए बी सी डी का। वहां पे एक इक्यावन नहीं तू रंगेगा, ए बी सी डी सेलेक्ट करेगा। समझ इस बात को, प्रैक्टिस कर जो करने वाला है। अंकिता परीक्षा में उत्तीर्ण होने वाले छात्रों के शीर्ष में पंद्रहवें और नीचे से अठारहवें स्थान पे। कितना बढ़िया सा अंकिता का काम है। Ankita rank fifteen from top and twenty eight from bottom among who passed. यहां से कितना आ, कितना पंद्रह, यहां से कितना ट्वेंटी एट, ठीक है। ये कौन से लोग हैं पास होने वाले? Who pass in exam, five girl did not participate in exam, four failed. वही सवाल है यार, क्या करता है यार, टोटल पास निकाल ले यार, दुख मत दे मुझे यार। तो अट्ठाईस पंद्रह होता है तैंतालीस, तैंतालीस में से एक घटाया बयालीस, बयालीस लोग पास हो गए हैं, चार लोग फेल हो गए हैं और और फाइव ने पार्टिसिपेट नहीं किया है। यार ऐसा गलती करोगे ना, अब भी ये सवाल करवाया था, अब भी ये सवाल करवाया था, ये गलती करोगे, ये गलती करोगे, क्या करूंगा मैं फिर, पता है ना आपको। ठीक है, अगला सवाल स्क्रीन पे, कंपैरिजन, कंपैरिजन वाले जो लोग लेट आए हैं चिंता मत करना, अभी हमने थोड़ी देर पहले कंपैरिजन से शुरू किया था, फिर से मैं इसको डिस्कस कर लूंगा। सर साइंस वाली मैम से बात किए लवेज को लेकर, लैंग्वेज को लेकर, मतलब मैं समझा नहीं।
कौन सी पब्लिकेशन जो दिखने में सुंदर लग जाए सिद्धार्थ ले ले। इंग्लिश में जो लोग कंफर्टेबल हैं आप मेरी वाली किताब ले लीजिए, Reasoning की गोली। इसलिए नहीं कि वो मेरी किताब है मैं बेच रहा हूँ, नहीं, मेरा मार्केटिंग से कोई लेना देना नहीं है। गलतियां नहीं है, गलतियां कम भी मैं नहीं बोलूंगा, नहीं है, ठीक है। क्योंकि मुझे याद है जब मैं उस किताब को लिख रहा था ना, तो प्रूफ रीडिंग ऐसे करवाया था, एक गलती ढूंढने पे हजार रुपए भी मैंने दिए हैं बच्चों को। मेरे स्टूडेंट्स ये काम करते थे, एक गलती को अगर ढूंढ देता था किताब में हजार रुपए दे देता था, और कि एक किताब भी फ्री देता था। और हिंदी वाले आप किरण या घटना चक्र ले सकते हैं, हिंदी वाले घटना चक्र लीजिए, उसमें गलतियां बहुत कम है। देखिए, five student in a class participated in an aptitude test, in the result it is found that boy A got less marks than boy B. तो आप ये काम नहीं करेंगे, बहुत सारे लोग ये करते हैं, ए को बी से कम आया, नहीं, उससे आसान एक आधार बनाएंगे, ए को बी से कम आया, ठीक है, it is found that A got less marks than B, boy C got less marks than D, अलग बनाएंगे, जोड़ लेंगे, सी को डी से कम आया, अलग अलग लाइन है, बाद में जोड़ लेंगे, C got less marks than D, C got less marks than D हो गया, B got less marks than C, अब जोड़ो, बी को सी से ज्यादा कम, तो इस लाइन को यहां बढ़ा दो, इस लाइन को यहां बढ़ा दो, और बी जो हो गया सी से कम हो गया, इस लाइन को भी मैंने जोड़ लिया। Boy A got more marks than E, A को ई से ज्यादा है, which boy got second highest, तो ये था सेकंड हाईएस्ट सी। कहानी कहाँ है, खत्म। चिंता का बात कैसे मिलेगा सर, कहाँ? ऑनलाइन अवेलेबल है, ऑनलाइन अवेलेबल है। कोई चिंता दुख परेशानी, जो लोग नए हैं फिर से सुन लीजिए, कंपैरिजन के क्वेश्चंस को करने का ये सबसे आसान तरीका होता है। कंपैरिजन को क्वेश्चन को करने का सबसे आसान तरीका होता है कि आप छोटे-छोटे लाइंस बनाइए। जैसे कह रहा है कि एक कक्षा में परिणाम यह पाया गया कि लड़का ए को, को लड़का बी से तुलना में कम अंक मिले, तो ए को बी की तुलना में कम अंक मिले, पहला काम खत्म हो गया। लड़के सी को डी की तुलना में कम अंक मिले, तो अलग बनाएंगे, अभी लाइन को नहीं जोड़ पाएंगे, तो सी को डी की तुलना में कम अंक मिले, ठीक है। बी को लड़के सी की तुलना में कम अंक मिले, अब बी को बी को सी से कम मिले हैं, तो सी को यहां ले जाओ, तो डी को और ऊपर ले जाना होगा और इसको जोड़ लो, काम हो गया। और फिर लड़के ए की तुलना में ई को अधिक मार्क्स मिले हैं, तो ए को अधिक मार्क्स मिले हैं, दूसरे नंबर पे कौन, ये पहला ये दूसरा। कहानी कहानी चकाचक। भैया आकांक्षा की बात, आकांक्षा कहाँ है बेटा, भैया प्लीज रिप्लाई मी। बेटा एक बार फिर से, अभी देखा मैंने। भैया क्लास कब कब होता है एक बार बता दो। ये वाली क्लास जो है ना अर्पित, CHSL के लिए हर थर्सडे सुबह नौ बजे, बाकी दिन मंडे टू सैटरडे शाम चार बजे और छह बजे क्लास फिक्स है। शाम चार शाम छह बजे क्लास फिक्स है।
ठीक है दीपांशु, दीपांशु कैसा है? शाम चार बजे जीडी का batch है दीपांशु, तुम्हारे लिए नहीं है, तुम शाम छह बजे आना सीजीएल वाले में। और चैनल पे ना मेरे सारे प्लेलिस्ट में वीडियो बने हुए होंगे, सीजीएल, सीएचएसएल और जीडी, देख लेना, मोटिवेशनल लेक्चर, जेनेरिक्स, हर चीज है। बहुत सुंदर, बहुत सुंदर, लेकिन सर भी फोड़ दूंगा मैं, इतना गलत जवाब नहीं चलेगा। अंशुमन गुड है। यदि एक दौड़, ध्यान से सुनिए, यदि एक दौड़ में आप अंतिम से ठीक पहले व्यक्ति से आगे निकल जाते हैं तो आपका स्थान क्या है? If, uh, in a race you are, you overtake the last but one contestant, at what position you are second from last? Second from last. ठीक है, कोई समस्या इसमें एक बार सोच विचार कर लो अगर आपको दुविधा लग रही है तो। अगर आपको एक पल के लिए भी इसमें कोई दुविधा लग रही है तो आप सोच विचार कर लीजिए, फिर बाद में मत कहना कि भैया आपने पूछा नहीं, भैया आपसे पूछ रहा है, भैया आपसे पूछ रहा है। सिंपल यही कहा है ना कि if you, if you overtake the last but one contestant, that means second last person from the end, you will be second from the last. कहानी खत्म। ठीक है, अगला सवाल पे आ जाओ, उड़ा दो। क्या कह रहा है भैया, मेरे से सबको दुश्मनी क्यों है जबकि अरे आ, आज आपका ना, आज आपका ना नेट कमजोर होगा, ठीक है, ये हो सकता है उस, हाँ अच्छा ढूंढ लिया सृष्टि ने, वो ओनली फॉर इंजीनियरिंग स्टूडेंट इसलिए लिखा है क्योंकि जब पढ़ाना शुरू किया ना तो ये पता चला कि यार बीए बीएससी वालों का सब बहुत ध्यान दे रहे हैं, किरण पब्लिकेशन, अरिहंत, घटना चक्र सब, जबकि एसएससी जेई, एसएससी जेई, एसएससी ही सीएचएसएल जेई सारे एग्जाम्स लेता है, जेई के क्वेश्चन सीएचएसएल में, एमटीएस में, सीजीएल में आते हैं और इधर उधर के क्वेश्चंस होते हैं। तो वो इंजीनियरिंग बच्चों को शांत करने के लिए लिख दिया ओनली फॉर इंजीनियरिंग स्टूडेंट। उसमें टेक्निकल एग्जाम्स के भी क्वेश्चंस हैं, तो आपके लिए फायदा है। आप सिर्फ ऐसा, अब, अब पुरानी बातें नहीं है कि एसएससी सिर्फ एसएससी के क्वेश्चंस पूछता है, नहीं, एसएससी रेलवे, मेट्रो, हर जगह क्वेश्चंस पूछने शुरू कर दिए। तो मेरे हिसाब से अच्छा होगा, बाकी आप देख लीजिए जैसा सही लगे। इतना समय क्यों लगा रहे हो भाई? आकांक्षा मेरे नेम क्यों नहीं आ रहा है क्वेश्चन में जैसे बाकी लोगों के? <laughs> अभी आएगा, चिंता मत करो। देखिए इस सवाल पे आंसर इसका सी है। आप लोग बातें बंद करें, बातें बंद करें। अर्पित राजपूत बताया तो reasoning की गोली। भैया पहले मैं शाहरुख खान का फैन था, जब से आपसे पढ़ना स्टार्ट किया तब से आप, <laughs> अरे thank you, thank you, everything is, चलो चलो अब आफरीन रुक जाओ बेटा। In a queue of person facing north, ये बात बना रहा है, Pinky is eighteenth from left and Kiya is eighteenth from right. तो कोई बात नहीं, हम पिंकी को भी ले लेते हैं कि वो अट्ठारहवें स्थान पे हैं, तो पिंकी मेरे लाल अट्ठारह पे बैठ जा। फिर किया जो कह रही है वो कह रही है कि भाई तो हम तो आखिरी से अट्ठारह पे बैठेंगे, इसको भी बिठा दिया। Tony who is six to the right of Pinky, घबरा मत जाना, ध्यान से सुनो, बातें बंद करो, मुझे देखो। Tony who is six to the right of Pinky, तो यहां से छह, तो यहां से अट्ठारह और छह चौबीस, टेंशन टेंशन नहीं है। फिर से एक बार सुन लीजिए, टोनी जो पिंकी के दाएं, अब ऊपर जब आप देख रहे हो तो दाएं ये है, शुरुआत में बताया था, six from Pinky, who is six to the right of Pinky is nine to the left of Kiya. अब जो ये है ना, ये यहां से कितने स्थान पे है, यहां से ये नाइन्थ है, यहां से नाइन्थ है, तो अट्ठारह, अट्ठारह और नौ, नौ होते हैं सत्ताईस, अट्ठारह और नौ होते हैं सत्ताईस। How many person are there? तो देखो किया के बारे में मुझे लेफ्ट राइट से पता है कि राइट से किया सत्ताईस पे, लेफ्ट से चौबीस पे, तो सत्ताईस और चौबीस जोड़ दिया तो हो गए इक्यावन में से एक घटाया पचास। बोलो जय माता दी, बोलो जय माता दी। हाँ, YouTube पे सारे वीडियोस अवेलेबल हैं। टेंशन है, टेंशन है। राउंड टेबल वाले क्वेश्चंस भैया प्लीज, राउंड टेबल वाले क्वेश्चंस आफरीन सिटिंग अरेंजमेंट में आता है, सिटिंग अरेंजमेंट में आता है। अब ये तो बात ये हो गई कि आप डीडीएलजे मूवी में अजय देवगन को खोजना शुरू कर देंगी। भाई डीडी, डीडीएलजे मूवी में शाहरुख खान ही मिलेंगे, सरसों के खेत में बाएं फैलाए सिमरन की तलाश में। ठीक है, टेंशन टेंशन। अगला सवाल, आसान सा प्रश्न, उड़ा दो इसको जल्दी। आसान सा प्रश्न जल्दी उड़ाइए। अर्पित राजपूत ने इसका पहला स-, भैया मेरे टेंथ के बाद आर्ट्स एसएससी की तैयारी। हाँ बिल्कुल विक्रम कर सकते हो ना, दसवीं तक मैथ्स पढ़े हो ना, और हवा नहीं लगा होगा क्योंकि दसवीं तक इंसान घर पे रह के पढ़ाई करता है माता पिता के पास, तो हवा लगने, हवा लगना समझे ना, हीरो नहीं बनता है। तो भाई वही मैथ्स है, आसानी से कर सकते हो, घबरा मत जाना। देखो Bhagat Veena Jaya Amit score different marks in the examination. Bhagat Veena अलग अलग परीक्षा में विभिन्न, Veena did not score more than Amit. बहुत लैंग्वेज ध्यान से, थोड़ा लेवल बढ़ा रहे हैं। Veena did not score more than Arpit.
वीणा अमित से ज्यादा नहीं, तो मतलब अमित ज्यादा वीणा कम, अमित ज्यादा वीणा कम। Bhagat did not score, did not score more than Jaya. Bhagat जो है वो जया से ज्यादा नहीं, तो जया ज्यादा भगत कम। बोलो चिंता का विषय है क्या? Jaya did not score more than Veena. Jaya Veena से ज्यादा नहीं, मतलब वीणा ज्यादा, तो इस लकीर को यहां, इसको यहां, कहानी खत्म। Who scored second highest marks, second highest marks, कहानी खत्म। हाँ या ना? अरे हाँ या ना बोल भाई। फास्ट आंसर जगदीश समय के साथ आएगा, एक दिन में आप शक्तिमान नहीं बन पाओगे। लाइक स्माइली कहाँ है इस बार बोलो भैया। स्माइली वहीं पे रहता है भाई, कमेंट में नीचे एक ऐसे बना हुआ होगा, उसको टिक करोगे बहुत सारे स्माइलीज मिल जाएंगे, कुत्ता बंदर हाथी सबके। ठीक है, अगले सवाल पे आ जाओ। देखो अब थोड़ा सा लेवल बढ़ा रहा हूं, इस बात का ध्यान में रखते हुए कि सीजीएल वाले लोग भी आए होंगे सेशन में। ठीक है, पहला टाइप ही अभी सीखा है, अब दूसरा टाइप सीखेंगे। हो पा रहा है ठीक है, नहीं हो पा रहा है तो घबराना मत, सीजीएल का क्वेश्चन है, आगे बढ़ जाएंगे अगर आप चिंता करो तो, मैं हो तो। ठीक है, आगे बढ़ जाएंगे अगर आप थोड़ा सा भी चिंता में हो तो, लेकिन मेरे हिसाब से आपको इसको एक बार तो प्रयास करना चाहिए, आपको एक बार इसको प्रयास करना चाहिए। ऐसा भी नहीं है कि यह बहुत जटिल है, ऐसा भी नहीं है कि यह बहुत जटिल है, आपसे नहीं हो पाएगा, कर लोगे। लास्ट वाला नहीं आया उसका आंसर थर्ड फ्रॉम लास्ट क्यों नहीं हुआ? लास्ट में थर्ड फ्रॉम लास्ट क्यों होगा भाई? रिकॉर्डेड देख लेना, अब बहुत पीछे अगर चलें रिकॉर्डेड देख लेना। भैया आर्ट्स बैच कब हो गया? अब अब मुझे डायरेक्टरी मत बनाओ विक्रम। हाँ भाई कौन देगा इसका जवाब? मिस्टर बी कह रहे हैं, बहुत गलत। स्वा-, अ, स्वीटी राजपूत कब सुधरेगी तू? बोल रहा हूं ए बी सी डी से जवाब दे, बात क्यों नहीं मानती है? और कौन है? सोहन मेहरी, नारे, अंशुमन, बहुत बढ़िया पहला जवाब। देखो घबराओ मत, ये नहीं बना कोई बात नहीं, मैं खुद कह रहा हूं थोड़ा अच्छा। देखो सिर्फ क्लास में आप खुश होने नहीं आते हो, इससे आपको आपकी क्षमता पति, पता चलेगा, पति चलेगी नहीं, समझ रहे हो? और औकात जानना भी बहुत जरूरी है। औकात को वैसे नेगेटिव वर्ड मानते हैं, लेकिन इस एज में आप बहुत फ्लैम्बॉयंट होते हो, तो आपका खून खौलाना भी बहुत जरूरी है। कब जागेगा रे तू फैजल, याद देखा है ना गैंग्स ऑफ वासेपुर, तो वो खून खौलाना जरूरी है। तो ये सवाल खून खौलाने वाला क्यों नहीं बना? In a group of 500 students, respective ratio of number of boys and girls is three to two. तो टोटल कितना? 500। टोटल कितना? 500। रेशियो कितना है? थ्री टू टू। तो तीन प्लस दो बराबर पाँच, पाँच का वैल्यू कितना? 500। तो एक का वैल्यू 100। तो मतलब लड़का कितना है? 300। जब एक रुपया में 100, जब एक आम सौ रुपया का तो तीन आम तीन सौ रुपया का, दो आम दो सौ रुपया का। कहानी कहानी सेट है। नहीं नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है बिट्टू, सभी लोग प्रयास कर सकते हैं। Thirty percent boys and forty percent girl student passed. अब पास वाले लड़के, पास बॉय थर्टी परसेंट ऑफ तीन सौ। देखो डायरेक्ट करो, इस तरीके से करोगे कब तक करते रहोगे, सीधा थर्टी परसेंट ऑफ तीन सौ। देखो किसी भी, सबसे पहले दस परसेंट किसी भी चीज का सोच लो, तो तीन सौ का दस परसेंट मतलब एक जीरो हटा दो तीस, और थर्टी मतलब तीन गुना तीस तिया नब्बे, ठीक है। Thirty percent boys and forty percent girls passed. Pass वाली गर्ल्स कौन सी हैं? पास वाली गर्ल्स कौन सी हैं? फोर्टी परसेंट, फोर्टी बटा हंड्रेड इंटू कितना, इंटू कितना, दो सौ। फिर खुद से कैलकुलेट करो, फोर्टी परसेंट ऑफ दो सौ, पहले टेन परसेंट सोचो, दो सौ का दस परसेंट होते हैं बीस, और चालीस मतलब चार गुना अस्सी, तो इतने लोगों ने पास कर लिया, ठीक है। इफ गोलू, अब गोलू लड़का लड़की है तो बताए नहीं, और नाम भी ऐसा है जो आप सोच नहीं पाते हो, तो if Golu got twentieth place among passed boys, Golu लड़का है पता चल गया, and overall sixty fourth place in the group, then how many passed student are below Golu? Golu घबरा मत जाना, घबरा बिल्कुल मत जाना, और इसको थोड़ा ध्यान से देखना, आप समझ जाओगे, कर लोगे। देखो कह ये रहा है कि अगर गोलू, अगर गोलू, गोलू ने उत्तीर्ण लड़कों में बीसवां और कुल मिलकर चौसठवां स्थान प्राप्त किया, तो लड़के लड़के नब्बे लड़के पास हुए हैं, तो उसमें से जो गोलू है वो बीस है बी में, ओवरऑल नहीं है, बी में बीस है बॉयज में, और, और क्या था, Golu got twentieth place among passed boys and overall sixty fourth place in the group among who passed. तो टोटल पास वाले हैं एक सौ सत्तर, इसमें से गोलू जो है वो चौसठवें स्थान पे था, इसमें गोलू चौसठवें स्थान पे था। हमको बताना क्या था, हमको बताना ये था मेरा बच्चा कि how many passed student are below Golu. अब ये बात सिर्फ और सिर्फ कंफ्यूज करने के लिए था, ये बात सिर्फ और सिर्फ कंफ्यूज करने के लिए था, क्योंकि पूछा है how many passed students are below Golu, Golu के बाद पास्ट स्टूडेंट्स कितने हैं, गोलू का रैंक नहीं कितने हैं, तो टोटल कितने लोग हैं, टोटल पास जो थे, वो 170 थे, जिसमें से चौसठवां गोलू है, तो इसमें से चौसठ घटा लो छः दस, मतलब यहाँ पे पर्सन की जो संख्या है, पास पर्सन की जो संख्या है वो 106 हो जाएगी। और अगर पूछता है गोलू का क्रम क्या होगा तो वो 107 हो जाएगा। सोच विचार कर लीजिए, अगर जरूरत होगा मैं रिपीट कर दूंगा। आज कहां से परचेज करूं, नहीं मिल रहा क्या भैया? फ्रीकी बिट्टू ऑनलाइन मिलेगा बेटा, किताबें ऑनलाइन आजकल अवेलेबल हैं, हर एक चीज़ ऑनलाइन अवेलेबल है। बिंग, ठीक है, ब्लिंकिट, जेप्टो अब उन पे नहीं मिलेगा। चीनी खत्म होती है तो ब्लिंकिट करते हो ना, कूलर है ना भाई, काम ठीक। फिर आफरीन यही गड़बड़ है। मैंने क्या बोला बेटा, सोच विचार कर ले, रिपीट करूंगा, बिना बोले करूंगा, लेकिन एक बार खुद से सोच विचार कर लेगी ना तो बढ़िया है। फ्री की क्लास का ना आप नजरअंदाज करते हो ना, यही सबसे बड़ा प्रॉब्लम है। फ्री की क्लास ना बहुत ध्यान से किया करो, ठीक है। नहीं करता रिपीट। जाओ निशा, तूने सोचा मुझे एग्जैक्ट बा, बात बताओ, क्या नहीं तुमको समझ में आया यहाँ पे? मुंह खोला भक से बोला रिपीट, तुमको समझ में आता है रिपीट करना क्या कितना मुश्किल काम है? क्या प्रॉब्लम है बताओ? बोल रहा हूं भाई, सोचो विचारो, खुद से दिमाग नहीं लगाओगे, मुझे परीक्षा में लेके चलोगे अपने साथ। बोलो मैं एग्जामिनेशन में जा सकता हूं आपके साथ कि भैया भैया चल लो? नहीं जा सकता हूं ना भाई, इस दुनिया में अकेले आए हो, हर काम अकेले करना है। फिर से देखो, टोटल कहा है 500, लड़का लड़की तीन बटा दो, मतलब तीन प्लस दो पाँच, ये ट्रिक है, एक्स नहीं लेते हैं। तीन प्लस दो पाँच, पाँच का मान है 500 क्योंकि टोटल 500, तो एक का मान 100, तो एक आम 100 रुपये में, तो तीन आम 300 में, दो आम 200 में, मतलब लड़का 300 लड़की 200, जिसमें से 30% लड़का पास हुआ तो 90 हो गया, 40% लड़की पास हो गई 80 हो गई, मतलब टोटल 170 लोग पास हो गए। अब उसमें से गोलू जो है, पास वाले में से गोलू जो है ऊपर से चौंसठवां है, तो पूछ रहा है गोलू के नीचे कितने लोग हैं, तो 170 लोग पास हुए हैं, तो नीचे कितने हो जाएंगे, 170 में से चौंसठ घटाए 106, कहानी खत्म। अगला सवाल स्क्रीन पे, ये मैं करूंगा, आप मत कीजिए। नेक्स्ट टाइप, सेकंड टाइप पे चल रहे हैं। हना, एक पंक्ति में हना दाईं से 12वें स्थान पे है और नील बाईं से 21वें स्थान पे है, तो कोई पंक्ति आपने ले लिया, Hana is twelfth position from right and Neel is twenty first from left, तो हना यहाँ है, कितने पे है, 12 पे, नील कितने पे है, नील कितने पे है, 21 पे, ठीक है।
If they interchange their position, यदि वे अपनी स्थिति बदल लेते हैं तो ये यहाँ चली जाएगी और यहाँ यहाँ चली जाएगी, मतलब पंक्ति तो उतनी ही बड़ी रह जाएगी, ठीक है, पंक्ति उतनी ही बड़ी रह जाएगी। यहाँ पे कौन आ जाएगा? हना। यहाँ पे कौन आ जाएगा? नील, ठीक है। हना बिकम 16 फ्रॉम राइट, तो हना जो है ना वो दाईं ओर से सोलहवें हो जाती है। पूछा क्या है, how many person are there in the queue, इस पंक्ति में टोटल लोग कितने। टोटल का फॉर्मूला एकमात्र, total is equal to left plus right minus, total का फॉर्मूला क्या था, total is equal to left plus right minus, comment में चाहिए माइनस वन। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो भाई अब मुझे हना के बारे में तो पता है कि हना दाईं ओर से, दाईं ओर से सोलहवें पे है। मुझे अगर इसका स्थान यहां से भी मिल जाए तो लाइफ सेट हो जाए। तो मेरे लाल एवं लालियो, मुझे ये बताओ कि हना किसके स्थान पे गई है? नील के स्थान पे। और नील बाएं से इक्कीसवां था तो हना भी तो बाएं से इक्कीसवें पे ही होगी। अगर आप मेरे जगह पे आओगे, मैं आपके जगह पे आऊंगा। मेरा जगह क्या है? बोर्ड से पहला। मेरा जगह क्या है? बोर्ड से पहला। तो आपका भी तो जगह बोर्ड से पहला ही हो जाएगा। मतलब फिर से एक बार सुनिएगा, एन इक्कीस पे था, एच बारह पे था, जगह बदल लिया, एच यहाँ है यहाँ। अब एच जो है दाईं ओर से सोलह हो गया, तो पूछ रहा है टोटल कितने लोग। टोटल निकालने के लिए left plus right minus one करते हैं, और लेफ्ट राइट एक ही व्यक्ति का होना जरूरी है। तो एच जो है वो एन के जगह पे गया, और एन जो है वो बाईं ओर से इक्कीसवें स्थान पे है, तो एच भी जो है वो बाईं ओर से इक्कीसवें स्थान पे ही होगा। अब दोनों को जोड़ दो और अपने झोली में उत्तर ले लो। सैंतीस माइनस एक छत्तीस, ये रहा, कहाँ है बी, कहानी खत्म, पैसा हजम। बोलो चिंता का विषय किसी के मन में। तो ये सेकंड टाइप इंटरचेंज एक्सचेंज वाले सवाल। भैया आप भी गर्म हो जाते हैं, अभी पता चला आपकी शादी अब तीन दिन और लेट से होगी। <laughs> भाई देखो डांटा नहीं है, जिनको डांटा था मुझे याद नहीं था, स्वाति नाम था ना शायद किसका। बेटा डांटा नहीं, जगाया था, जगाया था। डॉक्टर के पास जाके कभी ये नहीं बोलते हो डॉक्टर मैं आया हूं, देख लो क्या परेशानी है, ठीक कर दो, वैसे ही दबा देना। नहीं ना, डॉक्टर को बोलते हो पेट में दर्द है, पेट खराब है, सर दुख रहा है। गलत कह रहा हूं? वो बच्चा है जिसको मैंने डांटा था, भाई मैं डांटा नहीं जगाया हूं, ठीक। अगला सवाल स्क्रीन पे, कंपैरिजन, अब ये आप कर लोगे। चलो चलो जल्दी बता दो, ये बता दो, ये बताओ, जल्दी बताओ। अब हमें प्रैक्टिस करना है भाई, प्रैक्टिस पे चलेंगे।
जल्दी इसका जवाब कौन देगा? मुझे इसका जवाब जल्दी चाहिए क्योंकि मेरे पास समय नहीं है। हम सभी लोग कल हो ना हो के शाहरुख खान हैं। हाँ भाई, समय हो गया समाप्त, इससे ज़्यादा समय तो नहीं मिलेगा, यमराज भी आपको नहीं देगा। Radha is twenty ninth from right end and thirty nine from left end. ठीक है भाई, तो राधा जो है वो दाईं ओर से, राधा जो है वो दाईं ओर से उनतीसवें स्थान पे है and thirty nine from left end, और इधर से कितने पे है? थर्टी नाइन पे। ठीक है, तो यहां से मैं टोटल निकाल लूंगा, निकाल लूंगा ना, आठ हासिल एक, अड़सठ माइनस एक, सड़सठ लोग हैं टोटल। ठीक है, Rishabh is exactly middle, what is the pace? अरे यार सड़सठ कैसे सीखा था? Sixty seven by two, three, three point five, मतलब तैंतीस इधर, तैंतीस इधर, और बीच में कौन? अजय देवगन। तो यहां पे बिठा देते हैं किसको? ऋषभ को। यहां पे बिठा देते हैं किसको? ऋषभ को। तैंतीस यहां, तैंतीस यहां, कहानी खत्म। What is the distance both the ends? तो तैंतीस लोग हैं तो उसका क्रम कितना हो जाएगा? चौंतीस। काम खत्म करो। तैंतीस लोग हैं, क्रम कितना हो जाएगा? चौंतीस। अब, अब हमें प्रैक्टिस पे आगे बढ़ना है। ठीक है, तो ये सारे टाइप्स हमने कर लिए हैं। हाँ मोहिनी कर लोगे आप, कर लोगे आप। अब चलो थोड़ा प्रैक्टिस की बात करते हैं। ठीक है, नहीं एक सवाल, बहुत ही बेहतरीन सवाल, बहुत ही बेहतरीन सवाल। दूरियां बढ़ने से प्यार में कमी होती है क्या? मतलब मैं समझा नहीं भैया, प्लीज बता दीजिए उस क्वेश्चन में थर्ड फॉर्मूला। अच्छा, इफ यू ओवरटेक वाला सिद्धार्थ, कमेंट सेक्शन में करते हैं डिस्कस, अब बहुत पीछे चलना पड़ेगा। कमेंट सेक्शन में करते हैं डिस्कस, बहुत पीछे चलना पड़ेगा। देखो अभी तक आपकी परफॉर्मेंस बहुत लाजवाब है, तो अब मैं कुछ टुच्छे सवाल को उड़ा रहा हूं। अब जो तीसरा हमारा टारगेट था, कॉन्सेप्ट सीखने के बाद हमें क्या सीखना था? हमें यह सीखना था कि टाइमर के साथ प्रैक्टिस करना, हम उस पर अब फोकस करेंगे। ठीक है, विक्रम, फालतू की बातें प्लीज नहीं। देखो ये बहुत ही बेहतरीन सवाल है जिसका जवाब राजीव, अनु सब सही दे रहे हैं। Ravi is seven rank ahead of Sumit. अधिकांश लोग इसमें गलती कर देते हैं। Ravi is seven rank ahead of Sumit, तो मान लीजिए अगर यहां सुमित है ना, तो रवि अहेड है, आगे है सात क्रम, क्योंकि मान लीजिए क्लास में आप पांचवे आए और कोई तीसरा आया तो वो आपसे दो क्रम आगे है ना, वो आपसे दो क्रम आगे है, ठीक है। तो Ravi is seven rank ahead of Sumit in a class of thirty nine, तो टोटल है भाई Sumit rank sixteen from last, Sumit का क्रम जो है वो अंत से सत्रह है, रवि का रैंक शुरुआत से क्या होगा, यही सवाल है। तो रवि का रैंक शुरुआत से निकालने के लिए आप सबसे पहले रवि का रैंक या तो अंत से निकाल लें क्योंकि टोटल हमको पता है थर्टी नाइन, या फिर आप वैसा नहीं करना चाहते हैं तो मत कीजिए, कोई जोर जबरदस्ती वाली बात नहीं है। आप चुपचाप ये काम कीजिए कि रवि का क्रम अंत से तो आपको पता है, तो सत्रह और सात ऊपर, सत्रह सात चौबीस, तो रवि का क्रम ऊपर से कितना हो जाएगा, उनचालीस प्लस एक चालीस माइनस चौबीस सोलह हो जाएगा, ठीक है। अगर ऐसे आपको अच्छा नहीं लगा तो कोई चिंता वाली बात नहीं है, आप इसको ऐसा भी कर सकते हैं। सुमित यहाँ पे है सत्रह पे, रवि उससे सात क्रम आगे है, टोटल आपको पता है, टोटल आपको पता है उनचालीस, तो आप ये पता कर लीजिए कि जब क्लास में टेस्ट हुआ तो सुमित क्या आया, तो अंत से जब वो सत्रह था तो शुरू से सुमित होगा उनचालीस प्लस एक चालीस माइनस सत्रह, मतलब उसका रैंक था तेईस। क्लास में टेस्ट हुआ, सुमित क्या आया, तेईसवें स्थान पे आया, तेईसवें स्थान पे आया, तो रवि जो है उससे सात क्रम आगे आया, तो तेईस माइनस सात, तो आप कर देंगे तेईस माइनस सात सोलह, कहानी खत्म। सिद्धार्थ कह रहा हूं ना, बहुत पीछे चलना होगा, उसके लैंग्वेज में समझ है, मैं कह तो रहा हूं कमेंट सेक्शन में रिप्लाई करना, मैं रिवर्ट करूंगा बेटा, मैं करता हूं, बहुत पीछे चलना होगा, ठीक है। उसका लैंग्वेज मतलब उसको बोर्ड पे लिखना होगा, वहां पे चल के उस क्वेश्चन पे, बहुत बात समझो, ठीक है। अब क्वेश्चंस पे आ जाओ, आप उसी पे अटके रहोगे फिर आगे की बातें नहीं समझ में आओगी, ठीक है। तो ये बढ़िया सवाल था। अब ये सवाल को उड़ा देते हैं और अब आ जाइए आप टाइमर के हिसाब से प्रैक्टिस करने के लिए। टाइमर के हिसाब से अब आपको प्रैक्टिस करना है। तीस सेकंड इन सवाल के लिए, जहां जरूरत होगी ज्यादा मैं इंतजार करूंगा, कोई हड़बड़ी वाली बात नहीं होगी। भैया इंजन इंग्लिश Reasoning की बेस्ट क्लास है YouTube चैनल, लेकिन मैथ्स।
देखो आप लोग बड़े हो गए हो, समझदार हो गए हो, आप लोग स्मार्ट इनफ हो, कौन सी क्लास अटेंड करनी है, किन की क्लास अटेंड करनी है, कब अटेंड करनी है, ये चीज़ें आप मेरे से मत पूछो, किसी और से मत पूछो, आप डिसाइड करो ना जिसकी बातें समझ में आती हैं। हम अपने चैनल की बात करें तो सभी के सभी लोग बहुत अच्छे हैं, बहुत एक्सपीरियंस्ड हैं। शायद आपको किसी की बात सुनने समझने में थोड़ा समय लगेगा, लेकिन थोड़ा पेशेंस, हर टीचर को आप थोड़ा सा समय दीजिए, आप ट्रैक पे आ जाएंगे। ठीक है, बहुत बढ़िया। बी इसका सही उत्तर है। In a row Sanjay is 11th position from top, thirteen, thirteen from bottom, total person ग्यारह तेरह, ग्यारह तेरह होता है चौबीस माइनस एक तेईस। कोई चिंता वाली बात नहीं, अगले सवाल पे आ जाओ। तीस सेकंड का समय फिर से है, उससे ज्यादा नहीं मिलेगा, तीस सेकंड से एक सेकंड ज्यादा नहीं। अब ये प्रैक्टिस बहुत जरूरी है, कॉन्सेप्ट सीखा, ऐसे प्रैक्टिस की आप टाइमर, प्रेशर में प्रैक्टिस बहुत ही आवश्यक। बस आधा घंटा और धैर्य रखो, बस समझ, सभा समाप्त हो जाएगी, आधा घंटा और, आठ सेकेंड। प्रेशर बनाना बहुत जरूरी है आप पे। सभी लोग ये कह रहे हैं खत्म कर दो। Sudesh rank 17 from top, 28 from bottom, 17 28, एक ही प्रकार का सवाल, बस आपको खुश कर रहा हूं, मतलब बेवकूफ बना रहा हूं, मतलब मैं अच्छा काम नहीं कर रहा हूं, ऐसे चीज से हमेशा बचो। अगले सवाल पे आ जाओ। हाँ बढ़िया सवाल है, बढ़िया क्या, बहुत चुच्चा सा सवाल है, उड़ा दो उड़ा दो। सौर्य सिंह चौहान बेटा ठीक है, लेकिन अब टाइमर तो फिक्स है, मैं हर सवाल के लिए बोलूंगा। अब इस सवाल के लिए सौर्य को मिलेंगे 20 सेकंड। सभा है समाप्त हो गया। सौर्य कहाँ है जवाब आपका? ज्ञान देने आ गए, जवाब कहाँ है तेरा? कुछ भी बात कीजिए, सबसे पहले आप अपना काम निपटा लीजिए। आपका काम सौर्य क्या था? इस सवाल को बनाना। आपने ये नहीं बनाया, आप इंस्ट्रक्शन देने में लगे थे। इन चीजों से बचो, जिंदगी ऐसे नहीं जी सा-, जी सकोगे आप। सी सही जवाब है, बहुत सही गलत। अहीर ने सही जवाब दिया, आकांक्षा बहुत गलत, हिमांशी गलत। देखो in a row of 40 girls, अभी क्यों गलती किया यार, ये तो आसान था। 40 girls, P is fifth from right end and Q is fifteen from left. तो पी जो है is fifth from right end, दाईं ओर से पांचवा है ना, तो पी को यहां ले लो, दाईं ओर से पांचवा, और क्यू जो है बाईं छोर से पंद्रहवा, क्यू जो है बाईं छोर से पंद्रहवा, ठीक है। How many girls are there between, ये पूछा है, अभी किया था, अभी किया था, भूलते हो, भूलने की आदत कब जाएगी आपकी, अभी किया था। ये टोटल लाइन पता है हमको, मिडिल निकालना है। ये टोटल लाइन कितना है, 40। इस 40 में से अगर आप इसको हटा देते हो, किसको हटा देते हो, इसको हटा देते हो, इसको हटा देते हो, तो 15 हटाया, 5 हटाया, तो बच गया 20। कहानी खत्म ना, कहानी खत्म ना। ओके ओके, उसी टाइप का क्वेश्चन, इसमें गलती नहीं। 20 सेकंड का समय, शौर्य 20 सेकंड, मैं टाइमर 20 पे खत्म कर दूंगा, 10 पे जैसे ही हो जाएगा टाइमर मैं खत्म कर दूंगा। प्रेशर झेलो, मुझे पता है ये बड़ा जटिल काम है। 5 दिया हुआ था यार विक्रम, 5 दिया हुआ था क्वेश्चन में। सोता रहेगा कोई नहीं तुझे सुनेगा, तू अकेला नहीं है इस क्लास में। आज मैं पता नहीं तुझे क्या हो गया, तू पढ़ने पे ध्यान नहीं दे रहा है। समय समाप्त। सी, किसने पहला जवाब दिया? नन्ही ने पहला जवाब दिया, नन्ही ने, बहुत बढ़िया। In a row of 42 boys, total आपको पता है 42। A seventh from right, B seventeenth from left. A दाईं ओर से 7वें स्थान पे, बी इधर से 17वें स्थान पे। हाउ मेनी बॉयज इसमें? बस वही काम, मिडिल का फॉर्मूला होता है total minus left plus right, बिल्कुल पिछले जैसा प्रश्न। तो 42 में से 17 प्लस 7, 17 प्लस 7 24, 18, खत्म करो। चिंता का विषय, किसी के मन में कोई दिक्कत, दुविधा, परेशानी, परेशानी नहीं है। अगला सवाल स्क्रीन पे है, अगला सवाल स्क्रीन पे, पूरा का पूरा संपूर्ण 30 सेकंड का समय आपकी स्क्रीन को मैं दिए दे रहा हूं, जल्दी कीजिए, रुकिए नहीं, थकिए नहीं, रिलैक्स नहीं होना है। मेरी फैमिली इज इक्वल टू मेरा दोस्त विक्रम, मेरी बहन निशा, आर्यन शर्मा, पढ़ाई पे ध्यान दे ले, एमडी रुक जाओ, रुक जाओ, अभी प्रैक्टिस हो रहा है बेटा, अभी बातें नहीं होंगी। सही सब जवाब है इसका सी। किसने दिया? बहुत सारे लोगों ने दिया, पवन ने पहला दिया है, प्रेम ने, बहुत अच्छा। देखिए क्या कह रहा है, एक पंक्ति में एक्स दाईं छोर से 20वें स्थान पे और वाई बाईं छोर से 48वें स्थान पे है। तो कोई पंक्ति ले लिया, एक्स जो है वो 20वें स्थान पे है और वाई जो है वो 48वें स्थान पे है, ठीक है। If they interchange their position, ये यहाँ गया, ये यहाँ गया, तो इंटरचेंज लाइन उतना बड़ा, यहाँ पे आ गया एक्स, यहाँ पे आ गया वाई, ठीक है। X becomes thirtieth from right, X जो है वो दाईं ओर से 36 हो जाता है। टोटल निकालना है, एक्स गया है वाई के स्थान पे, वाई था 48, तो एक्स हो जाएगा 48, 48 प्लस 30 जोड़ा 8, 7 माइनस 1 77, काम खत्म करो। कोई चिंता का विषय है किसी के मन में? बहुत अच्छा Shaurya, well done, well done बेटा। अगला सवाल, थोड़ा घुमाने फिराने की आपको कोशिश किया है, लेकिन आप घबराइए मत, हो जाएगा।
हाँ हाँ बिल्कुल सुजीत कुमार यादव, चैनल के प्लेलिस्ट में हर एक चीज़ सीजीएल के लिए अलग, सीएचएसएल के लिए अलग, एसएससी जीडी के लिए अलग। भैया Reasoning में जनरल नॉलेज क्यों पूछ रहे हैं? क्यों भाई Reasoning जो होता है ना वो मैथ्स, इंग्लिश और जीके का कॉम्बिनेशन है, तो Reasoning में अच्छा होने के लिए तीनों में अच्छा होना पड़ेगा। समय हो चुके हैं समाप्त, और सही जवाब दिया है विक्रम ने। नहीं विक्रम, विक्रम गलती यार, यार तेरे से मुझे बहुत एक्सपेक्टेशन है विक्रम, तू ये काम मत किया कर, ठीक है। हाँ, चार्ज में लगाओ। Total 42 student are standing in a line facing east. Confuse कर रहा है, ईस्ट फेस करना मतलब ये, तो ये राइट हो जाएगा, ये लेफ्ट हो जाएगा, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ऊपर भी कर से बना लेंगे, कोई चिंता नहीं है। Neha position is sixteenth from right end, तो अब ऐसा ले लो, नहीं तो आप कहोगे यार ये राइट एंड है और ये वाला लेफ्ट एंड है, ठीक है। Neha position is sixteenth from right end, तो नेहा जो है वो राइट एंड से मतलब नीचे से सिक्सटींथ पोजीशन पे, ठीक है। Vinita is standing twenty six position from left, Vinita यहां से, ये नेहा थी ना, छब्बीसवें स्थान पे है, काम खत्म हो गया। If Mangla is standing at seventh place to the right of Neha, Mangla जो है वो नेहा के, if Mangla is standing at seventh place to the right of Neha, देखो नेहा ऐसे देख रही है, इधर देख रही है, तो राइट नीचे होगा, तो सेवेंथ प्लेस राइट पे मंगला है, सात प्लेस मतलब सोलह के सात नीचे, तो मंगला का क्रम नीचे से हो जाएगा सोलह माइनस सात, जहां तक मैं अगर गलत नहीं हूं तो नौ होता है। If Mangla is standing at seventh place to the right of Neha, what is Mangla's position from left end of the row? तो मंगला नीचे से नौवें स्थान पे है, तो आपको यह बताना है कि इसका पोजीशन ऊपर से क्या है। तो बस टोटल कुछ दिया था क्या? टोटल 42 दिया था, तो 42 में एक जोड़िए होता है 43, और 43 में से 9 घटा लीजिए होता है 34। उत्तर आपकी स्क्रीन पे, उत्तर आपकी स्क्रीन पे। बोलो, चिंता का विषय है, किसी के मन में कोई दिक्कत, दुविधा, परेशानी है तो मुझे अभी बता दो। ओके, अगला सवाल स्क्रीन पे है। बहुत बढ़िया प्रश्न, यहाँ पे फिर से आप एक नई चीज सीखेंगे, एक बार कॉमन सेंस लगाइए, 30 सेकंड में हो जाएगा। शौर्य तू कर सकता है, तूने इस पूरी क्लास को एक नया जोश दिया है। शौर्य को आप सभी को धन्यवाद बोलना चाहिए। शौर्य आपने बहुत अच्छा ही किया है, एक नया जोश 20 सेकंड में वो करके भी दिखा रहा है।
तो बिल्कुल जब बात तुमको हर चीज पता है विक्रम बाबू, तो फिर आप मेहनत क्यों नहीं कर रहे हैं बताइए? जब आपको हर चीजें पता है तो फिर आप मेहनत क्यों नहीं कर रहे हैं? देखो कलम भी गिर रहा है। चलो चलो चलो, रुको नहीं, थको नहीं, समय समाप्त है। और आर्यन ने इसका पहला गलत जवाब दे दिया। आदत डालो एबीसीडी का। जौनपुर वाले शानी ने बहुत सही जवाब दिया। In a row of girls Swati is twelfth from left and Neetu is twentieth from right. देखो बड़ा ही अच्छा सा प्रश्न है। स्वाति जो है वह बाईं ओर से बारहवें पे है और नीतू जो है वो दाएं छोर से बीसवें पे है। तो नीतू जो है वो दाएं छोर से बीसवें पे है, ठीक है। If the interchange position, तो ये स्वाति यहाँ गई, नीतू यहाँ आई। पंक्ति तो पंक्ति ऐसे ही रहेगा, यहाँ आ जाएंगी नीतू, यहाँ आ जाएगी Swati. Swati become seventeenth from left, बाईं ओर से स्वाति जो है वो सिक्सटीन्थ बन जाती। यही पूछा है। What position will Ritu be right. इतना आसान सा प्रश्न, विश्वास मानो कलम का जवाब, कलम का उपयोग नहीं है। जरा सोचो, मैंने आपने जगह बदला, आप यहां आए मैं वहां गया, आप यहां आए मैं वहां गया, आपको यहां आने में चलना पड़ा पांच कदम, ये देखो पांच कदम आपने चला, एक दो तीन चार पांच, फिर यहां आ गए। तो मुझे भी तो वहां जाने के लिए कितना कदम चलना पड़ेगा? मुझे आपके घर पे, आपके स्थान पे बैठने के लिए कितना कदम चलना पड़ेगा? यही पांच। फिर से अगर आप यहां आते हैं, आपको ये पांच कदम चलना पड़ता है, तो मुझे भी उतना ही चलना पड़ेगा, है ना। तो सिंपल देखो ना, ये बारह पे थी, ये कितने पे थी? बारह पे थी, कितने पे चली गई? सोलह पे। बारह से सोलह कितना क्रम बढ़ गया? चार। तो बीस और चार हो गए चौबीस। उत्तर लो ना आपकी स्क्रीन पे, क्या समस्या है? उत्तर लो ना आपकी स्क्रीन पे, है ना। बारह पे थी, चली गई कितने पे? सोलह पे। बीस पे थी, आ गई चौबीस पे। काम हो गया सेट, काम हो गया सेट। बोलो है चिंता? तो ऐसे इतना डायग्राम बनाना नहीं है आपको समझाने के लिए, आप तो सिर्फ ये कर लेना कि स्वाति थी बारह पे, निशा थी बीस पे, यहां पे आ गई निशा, यहां पे आ गई स्वाति, स्वाति हो गई सोलह, मतलब बारह से सोलह चार का बढ़ोतरी, तो बीस और चार चौबीस का बढ़ोतरी। कहानी खत्म। कहानी कोई दिक्कत दुख परेशानी किसी के मन में नहीं है? कौन बोलेगा? थको मत आप लोग, अगला सवाल कर लो। थकिए मत, घबराइए मत। CHSL के लिए बहुत महत्वपूर्ण सवाल, बिल्कुल इसी लेवल के क्वेश्चन आपके परीक्षा में मिलेंगे आपको, और आप अधिकांश लोग योग्य हैं इसको करने के, कोई चिंता वाली बात नहीं। बढ़ते चलिए, बढ़ते चलिए।
समय हो चुका है और इसका सही जवाब किसी ने नहीं दिया है। इसका सही जवाब है बी, पता नहीं विक्रम। बहुत बढ़िया Vikram. In a class Seema is tenth from top and Babli is twentieth from bottom. Seema जो है किसी कक्षा में सीमा ऊपर से दसवें और बबली नीचे से बीसवें स्थान पे। सीमा ऊपर से दसवें, सीमा ऊपर से दसवें और Babli is twentieth from bottom, और बबली जो है वो अंत से बीसवें स्थान पे, ठीक है। Raju is eleven rank below Seema and twenty one rank above Babli. Raju जो है वो यहां से ग्यारह क्रम नीचे है और यहां से इक्कीस क्रम आगे है, ठीक है। How many student are there? बहुत सही। तो राजू का क्रम निकालना कब से मुश्किल हो गया? यहां से यहां दस और यहां से यहां ग्यारह, दस और ग्यारह, राजू ऊपर से इक्कीस, नीचे से यहां से यहां बीस, बीस और इक्कीस इकतालीस, तो इक्कीस इकतालीस हो गए बासठ, एक घटाया हो गया इकसठ, काम खत्म, काम खत्म। बोलो चिंता का विषय, चार्ज में लगाओ विक्रम, चार्ज में क्यों नहीं लगा रहे हो? अगला सवाल स्क्रीन पे टाइमर के साथ बहुत ध्यान से करेंगे। सीजीएल वाला क्वेश्चन है, घबरा मत जाना इसको देख करके, घबरा मत जाना ये इसको देख करके। ये उन लोगों के लिए है जो अभी तक सारे सवा प्रश्न सही करते आए हैं, तो उन्हें ये नहीं लगना चाहिए यार कि कुछ तो गलती किया ही नहीं। और समय है समाप्त, घबराओ मत, इसका आंसर है सी। त्रिलोक, बहुत सुंदर काम। देखो एक पंक्ति में ए तथा बी के मध्य छह लड़के हैं। In a row there are six boys between A and B. बहुत सारे केसेस हो सकते हैं, ए इधर भी हो सकता है, बी उधर हो सकता है, या बी इधर ए उधर, देख लेंगे। And A being the first boy in the row, तो अब हो गई कहानी खत्म कि ए जो है वो पहला व्यक्ति है, ए जो है फर्स्ट व्यक्ति है, और कह रहा है कि ए और बी के बीच छह लोग हैं, तो बी यहां हो जाएगा, इनके बीच छह लोग हो जाएंगे, इनके बीच छह लोग हो जाएंगे। इस इस काम में किसी को कोई दुविधा परेशानी है तो मुझे अभी बताओ, इस काम में किसी को दिक्कत दुविधा परेशानी है तो मुझे अभी बताओ। नहीं है, बहुत सुंदर काम। अब देखो आगे क्या कहता है, इसको समझने की कोशिश करते हैं।
There are three boys between B and C, तो भाई सी यहां भी हो सकता है, यहां भी हो सकता है। C is after B in the row, C B के बाद है, बाद इधर, ये पहले लाइन में शुरुआत ऐसे लिखते हैं ना, तो ये पहले ये बाद, तो सी यहां है और इनके बीच कितने लोग हैं? There are three boys between B and C, C is after B in the row. If there are twelve boys after C, C के बाद अगर बारह लोग हैं, then how many boys are there in the row? तो इस पंक्ति में टोटल कितने लोग हैं? इतना सा काम है ना, इतना सा काम है ना। तो देखो, there are twelve boys after C, C के बाद बारह लोग हैं, मतलब सी का क्रम जो हो गया वो तेरह हो गया, सी का क्रम जो हो गया तेरह हो गया। बी और सी के बीच तीन लोग हैं, मतलब क्रम चार हो जाएगा, तेरह चार क्या हो गया सत्रह हो गया, तेरह चार क्या हो गया सत्रह हो गया। और छह लोग यहां, सत्रह और छह हो गए तेईस, और एक ए भी है, तो टोटल कितने हो गए चौबीस। कहानी खत्म। एक बार फिर से सुनो, सी के बाद बारह, सी के बाद अगर बारह हैं मतलब सी का क्रम तेरह, छह तीन लोग बीच में हैं तो क्रम चार होगा, तो तेरह और चार सत्रह लोग, मतलब बी सत्रहवें स्थान पे है। ए और बी के बीच छह लोग तो सत्रह और छह तेईस, और एक हमारा ए भी तो है चौबीस। काम खत्म। जौनपुर टेंशन टेंशन नहीं है। अगला सवाल स्क्रीन पे है, जल्दी कीजिए, प्रैक्टिस, टाइमर पे ध्यान दीजिए। ये टाइमर वाला विधि आपके कुशल बनाने के लिए है, ठीक है, आपको कुशल बनाने के लिए है। समय पांच, प्रेशर बढ़ रहा है। टाइमर से ना देखिए, काउंटडाउन से ना आपके दिल की धड़कन तेज होती है, खून का रिसा, रिसाव तेज हो जाता है, जिससे गलतियां हो जाती हैं। उसी चीज को प्रैक्टिस करना है। मीनू मिश्रा सी कह रही हैं और आपने गलत जवाब दे दिया है बेटा। कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, अंशुमन गुड है। देखो ये सब तीस सेकेंड पैंतीस सेकेंड के क्वेश्चन है, अगर कम लग रहा है आप ज्यादा समय लो, मैं रुकूंगा, मैं स्टैंडर्ड टाइम दे रहा हूं। अगर आप उतने कर ले रहे हो तो वेल एंड गुड, नहीं कर पा रहे हो तो कमी है, सुधार की जरूरत है। आपको बस आईना दिखाने की कोशिश कर रहा हूं, समझे यमुना सरकार। प्रिंस सोनी गुड है, बत्तीस नहीं मेरे लाल, ए बी सी डी बोलो, आदत डालो। इन द मॉर्निंग बात बना रहा है, prayer of a school, Chanchal was eighth from front while Prince was eleventh from back. तो शुरुआत से चंचल जो था वो आठवें स्थान पे था और प्रिंस जो था वो ग्यारहवें स्थान पे था। Prince was eleventh from back. If they swap their position, मतलब क्या हुआ, वही कहानी, ये यहाँ ये यहाँ, तो यहाँ प्रिंस यहाँ Chanchal. Chanchal becomes 22 from front. Chanchal जो है ऊपर से कितना हो गया, 22। What is the number of student? Simple, Chanchal गया पी के स्थान, पी था 11, तो ये भी नीचे से कितना हो जाएगा, 11, 22 11 33, 33 माइनस 1 32। बोलो चिंता का विषय, चिंता का विषय नहीं है। अगला सवाल स्क्रीन पे है, ये फिलहाल रहने दो, इसको करो, इसको करो, देखते हैं कौन देगा इसका पहला जवाब। सर मेरिट पे कौन सी वैकेंसी आती है? मतलब मैं वाराणसी प्रजापति, मैं आपकी बात समझा नहीं। अच्छा कोई बात नहीं अंशुमन, कोई बात नहीं। एबीसीडी का यूज कीजिए प्लीज सुनील, सुनील बेटा प्लीज एबीसीडी का यूज कीजिए। समय हो चुका है समाप्त। श्री होम दांडी कह रहे हैं बी, मैं बाकियों का भी वेट करूंगा, मैं बाकियों का भी वेट करूंगा। शेखर ए कह रहे हैं और, और श्री ओम दांडी ने बिल्कुल सही जवाब दिया है। आकांक्षा गुड है। Rohit Mohit are standing in a row of person. Rohit तथा मोहित व्यक्ति के पंक्ति में खड़े हैं। रोहित पंक्ति की बाईं ओर से उन्नीसवां है। Rohit is nineteen from left. Rohit जो है वो बाईं ओर से उन्नीसवां है, ठीक है। Mohit is twenty six from right. Mohit जो है वो दाईं ओर से छब्बीसवां है, twenty six from right. If the interchange position, तो यहाँ पे मोहित आ गया, यहाँ पे रोहित आ गया। If the interchange position, Rohit becomes thirty first from left. Rohit जो है वह बाईं ओर से इकतीस हो जाता है। Find the number of person between Rohit and Mohit. मत घबराओ, पूछने का तरीका बस बदल रहा है। देखो जरा सोचो, रोहित उन्नीस था, हो गया इकतीस, मतलब क्रम में कितना बढ़ाव हुआ, क्रम में कितना बढ़ाव हुआ, बारह का। रैंक बारह रैंक बढ़ा है उसका। और आपको पता है रैंक में से एक घटाते हैं तो आपको लोग मिल जाते हैं, तो बारह माइनस एक ग्यारह लोग होंगे। और जो पूछा है कहानी खत्म करो। बोलो चिंता का विषय, किसी के मन में कोई दिक्कत दुविधा परेशानी है तो मुझे अभी बताओ, है तो बताओ। थको मत, थको मत, अगला सवाल करो, अभी आप निपुण नहीं हुए हो। रहने दो, रहने दो, करो करो। मतलब बीच बीच में वैसे क्वेश्चंस रखे थे, बट आपकी परफॉर्मेंस को देख के मैं थोड़ा ऊपर नीचे कर रहा हूं उसको, घबराइए मत। कूलर है ना, बहुत बढ़िया है, बढ़ते चलिए, बढ़ते चलिए।
और समय है समाप्त। अंशुमन ने ये क्या हुआ, इसका आंसर कहाँ गया? अच्छा कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। देखो, in a row of 16 boys Parvez was shifted by 2 place towards left. नया टाइप का प्रश्न, बढ़िया प्रश्न होता है ऐसा सवाल। तो टोटल कह रहा है कि 16 लड़कों की एक पंक्ति में जब परवेश को दो स्थान बाईं ओर स्थानांतरित किया जाता है तो वह बाएँ छोर से सातवां हो जाता है। अब जरा सोचो, सोचो, लैंग्वेज समझो। When Pravesh was shifted by 2 place towards left, he becomes seventh from left end. मतलब प्रवेश मान लो पहले यहां था, उसको जब दो स्थान सरकाया गया बाईं ओर ना प्रवेश को, तब वह यहां से सातवां हो गया। मतलब उसका स्थान यहां से कितना था, नौवां था। मतलब उसका स्थान यहां से कितना था, नौवां था। ठीक है, he become seventh from left. What was his early position from right end of the row? तो वह बाईं ओर से नौवें स्थान पे था। टोटल आपको 16 पता है, तो उसका शुरुआत में क्रम होगा 16 प्लस एक सत्रह, सत्रह माइनस नौ होते हैं कितने, आ, आठ। सत्रह माइनस नौ आठ, आंसर बी। बोलो चिंता का मन किसी के विषय, किसी के मन में है तो मुझे वही बता दीजिए। कोई समस्या फिर से सुन लीजिए। 16 लड़कों की एक पंक्ति में जब प्रवेश को दो स्थान बाईं ओर स्थानांतरित किया जाता है तो वह बाएँ छोर से सातवां हो जाता है। मतलब इधर से सातवां हो गया, दो स्थान, मतलब पहले नौवां था तो दाईं ओर से क्या होगा, टोटल पता है, टोटल को एक बढ़ाओ, दिए गए क्रम को घटाओ, बात खत्म करो, अगले सवाल पे आ जाओ। If you have any problem feel free to let me know. 30 second for this question, again a very simple question. मैं बहुत श्योर हूं आप इसको बहुत आसानी से कर सकते हो। थोड़ा सा ध्यान देंगे काम हो जाएगा, थोड़ा सा ध्यान देंगे काम हो जाएगा। चलिए चलिए 15 सेकंड अभी भी शेष हैं। मुझे पता है मैं बोल बोल के आपको घबरा रहा हूँ, ये एक प्रकार का प्रैक्टिस है, मेरे पे गुस्सा मत कीजिए, चिढ़ मत जाइएगा। आपके फायदे के लिए मैं अपनी गले को आराम नहीं दे रहा हूँ, मैं चाहूँ तो सवाल दे करके चुप बैठ सकता हूँ। पीयूष राज बी कह रहे हैं और उनका जवाब है गलत। सौर्य ने बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस दिखाया है। In a row of girls if Renu who is twentieth from left, लड़कियों की एक पंक्ति में यदि रेनू जो बाईं छोर से 20वें स्थान पे है, तो रेनू जो है वह बाईं छोर से 20वें स्थान पे है।
And Sabia who is tenth from right, और साबिया जो कि दाएं छोर से दसवें स्थान पे है, इंटरचेंज देयर पोजीशन, रेनू यहां साबिया यहां, Renu becomes twenty fifth from left, तो रेनू यहां आ जाएगी और बाएं ओर से पच्चीस हो जाएगी। How many girls are there bit, how many girls are there in the row, तो यहाँ पे साबिया, इससे हमें मतलब भी नहीं है। तो, तो गर्ल्स कितना हो जाएगा, सिंपल सा बात है यार, ये रेनू पच्चीस है, पहले कितनी थी दस, क्योंकि साबिया दस थी, तो पैंतीस माइनस एक चौंतीस, खत्म करो, खत्म करो, कोई चिंता वाली बात, किसी के मन में कोई दिक्कत दुविधा परेशानी नहीं है। अगला सवाल कीजिए, ये हटा सकते हैं आप, ये कर लेंगे आप। हाँ हाँ, यहां पे दो प्रश्न हैं, कोई बात नहीं तुषार, समय फिर वही वाली बात है भाई, जब बाइक चलाना शुरू किया था तो पहले दिन अस्सी के स्पीड पे चलाया था, अब चला लेता है, कैसे चलाने लगा? समय के साथ। तो नई चीज सीखा है, आज शक्तिमान मत बन, आज साइकिल चलाना सिखाया है, हेलीकॉप्टर पे सवार नहीं होना है। सब्यसाची वही तो बेटा नहीं होना है, कैसे होगा? थक जा रहे हो पढ़ने में, नौ घंटे की नौकरी कैसे करोगे? सोचो सोचो। सही जवाब इसका है मोहित के द्वारा पहला सही जवाब आया है। बहुत सुंदर काम मोहित। देखो, in a cycle stand Atlas eighth from left, Hero tenth. Cycle stand में एटलस बाईं ओर से आठवां और हीरो दसवां है, कोई बात नहीं, ठीक है। इंटरचेंज पोजीशन, एटलस यहां, हीरो यहां, Hero Atlas. Atlas becomes twelfth from left. Atlas इधर से कितना हो गया? बारह। How many cycle are there in the row? What is the new position of Hero from right? ये तो सबसे पहले हम निकाल ही लेंगे, दाईं ओर से इसका पोजीशन हो जाएगा, ये आठ पे था बारह पे चला गया, मतलब बढ़ोतरी है चार का, तो दस और चार ये हो जाएगा चौदहवें स्थान पे, ये हो जाएगा चौदहवें स्थान पे। तो कुछ ऑप्शंस आप एलिमिनेट भी कर सकते हैं और टोटल निकालना है तो एटलस गया हीरो के स्थान पे जो, जो था दस, तो दो, दो, दोनों को जोड़ दो हो जाएगा बाईस, बाईस माइनस एक कर दोगे तो इक्कीस, इक्कीस और अरे कहाँ गया, इक्कीस और चौदह, कहानी खत्म करो। बोलो दिक्कत है?
फ्रिकिंग किस क्वेश्चन में बेटा? फ्रिकिंग बिट्टू, दुनिया जिसे कहती है एक खिलौना, हम मिल जाए तो मिट्टी, ना मिले तो सोना है। बड़ा बढ़िया है यार। मैं रिकॉर्डेड क्लास देखूंगी, कोई बात नहीं। अगले सवाल पे आ जाओ मेरे लाल एवं लालियो। इंटरचेंज वाले क्वेश्चन है। Rohan is 15 from left, interchange position नहीं उड़ा दो, नहीं नहीं करेंगे ये सवाल। X is 13th, Y is 20, interchange position, X become 35, how many boys are there? नहीं करेंगे, चलो कर ही लेते हैं, जब अब कर ही लेते हैं फिर टाइमर के साथ करेंगे फिर। चलो 30 सेकंड में उड़ाओ। कुछ पीछे चल के आपके डाउट्स को कवर कर लेंगे। वो है आ, सिद्धा, कौन कह रहा था वो थर्ड कैसे होगा, या फिर कुछ वैसे कंपैरिजन वाले क्वेश्चंस कर लेंगे। हाँ thank you Kiran, thank you. ये छोटा था, मैंने बोला था ना दो ढाई घंटे में काम तमाम कर देंगे। आपने सपोर्ट किया, आपने योगदान अच्छा दिया, अच्छा कोऑपरेट किया, दो घंटे में समाप्त कर दिया हमने, प्रैक्टिस भी निपटा डाला। बताओ देखो क्या कहता है, इसका उत्तर है B. Rakesh is sitting on twenty fifth place from right end and Rakesh is sitting twenty fifth place from right end. तो यहां से राकेश कितने पे है? 25वें स्थान पे। Roshan is sitting fifteen from left. तो देखो आजकल परीक्षा में ये काम कर रहा है, ये Rakesh, Roshan, Roshan is sitting fifteen from left end, Roshan यहां से 15वें स्थान पे। If the interchange position, ये यहां, ये यहां, कहानी वही रह जाएगी। यहां पे कौन आ जाएगा? राकेश। यहां पे कौन आ जाएगा? रोशन। ठीक है, Rakesh become thirty eighth from right, Rakesh जो है वो राइट ओर से 38 हो जाता है। What is the number of student? तो राकेश किसके स्थान पे गया? रोशन के, और ये 15 था तो अब ये हो जाएगा, तो इसको जोड़ दो, 3 हासिल 1, तिरपन माइनस एक, बावन। चिंता का विषय किसी के मन में, चिंता का विषय किसी के मन में है तो बताओ। कोई दिक्कत दुविधा परेशानी किसी के मन में है तो, है तो कोई समस्या, कोई समस्या, मजा आ रहा है? अरे हाँ या ना बोलता रहा भैया, मैंने आज बिल्कुल भी पेन का यूज नहीं किया है, फोन और अरे बट फोन और कैलकुलेटर, कैलकुलेटर सर फोड़ दूंगा, ये पकड़ इसको, पकड़ इसको यार, इसने तो यार वक्त बदल दिए, जज्बात बदल दी, भावनाएं बदल दी यार। मुझे लगा आप कैलकुलेटर नहीं इस्तेमाल कर रहे हो, कैलकुलेटर नहीं करना था यार, परीक्षा में कैलकुलेटर नहीं होगा।
जो चीजें आपके पास नहीं हो उसका इस्तेमाल ना करें। बात समझ में आ रहा है? देखो परीक्षा का जो माहौल होता है ना, बड़ा ही खतरनाक होता है, बड़ा ही एकाग्रता। अब देखिए ना आजकल की परीक्षाओं कैसे, परीक्षाएं कैसे हो रही हैं। मैं डेली शाम चार बजे और शाम छह बजे क्लास लेता हूं। CHSL के लिए हफ्ते में एक दिन नौ बजे सुबह लेता हूं, ठीक है। तो आप शाम चार बजे छह बजे आए कीजिए। क्या बोल रहा था मैं? हाँ, मैं परीक्षा के बारे में बोल रहा था। समय बहुत कम होता है, प्रश्न बहुत ज्यादा होते हैं। जैसे एक घंटा सवाल सौ, एक सवाल के लिए छत्तीस सेकंड। ये सत्य है, कोई भी टीचर कितना भी ट्रिक सिखा दे, आप हर सवाल छत्तीस सेकंड में नहीं कर पाओगे। हाँ, कुछ वैसे भी सवाल होते हैं जो दस सेकंड में होते हैं, कुछ वैसे भी होते हैं जो एक मिनट दस सेकंड में होते हैं। लेकिन एक और बात मैं बताऊं ना, तो कोई भी व्यक्ति साठ के साठ मिनट परीक्षा को एकाग्रता से नहीं लिख पाता है। भाई फ्लक्चुएशन है दिमाग में। नए जगह आप जब बैठते हो ना, तो आप देखते हो कुर्सी कैसा है, दो बार खें आगे पीछे करके, कंप्यूटर कैसा है, आसपास सुंदर कन्या दिख गई उसको भी देखना होता है, एसी देखना होता है कहाँ पे है, पंखा कहाँ पे है, लाइट कहाँ पे है, खिड़की, ये सब these are all human things. आप कहोगे पहले पहुंच के देख लेंगे, एक बार देख लेते हो फिर इंसान दोबारा भी देखता है। भाई सुंदर कन्या एक बार देख के छोड़ते हो, दोबारा तिबारा चौबारा भी देखते हो ना। और लड़कियों के लिए हैंडसम हंक भी तो यहाँ पे इन्विजिलेटर हो सकते हैं, कोई परीक्षा देने आ सकते हैं। तो अपने आप को स्थिर बनाओ, ठीक है। बिना स्थिरता के कुछ नहीं हो पाएगा। कंफर्ट जोन से बाहर आओ। कंफर्ट जोन समझ रहे हो क्या होता है? मतलब वो एकदम ऐसे करके बैठते हैं ना, पैर पे पैर पे ऐसे चढ़ा करके, this is your comfort zone. You need to come out of that. If you want to your flourish in your life, you need to come out of your comfort zone. There is no way out. ठीक है, सफलता इतनी आसानी से आपको नहीं मिलेगी। जब भी पढ़ना बंद करो, बस इतनी सी बात याद रखो कि कोई ना कोई व्यक्ति जो परीक्षा देने वाला होगा आपकी तरह, वो पढ़ रहा होगा। दिन का एक टारगेट बनाओ, जब तक वो टारगेट पूरा ना हो सोना नहीं है। एक दिन दो दिन नहीं सोगे मर नहीं जाओगे। हेल्थ पे ध्यान दो, physically, being physically fit is also very important. ज्यादा लेक्चर मत दिलवाओ, आगे का सवाल करो। हाँ, <laughs> why shall I take maths class? We have ample of good teachers. Pramod sir, Shivam sir, इतना बढ़िया मैथ्स पढ़ाते हैं, लाजवाब। सर आज ज्योग्राफी का क्लास होगा, मुझे नहीं पता यार किरण, मैं डायरेक्टली नहीं हूँ, अपना दिमाग खुद से लगाओ। चैनल को ना आप जब सब्सक्राइब करके रखोगे ना, या चैनल पे आप जाओगे ना, तो हर चीज लिखा होगा कौन सा सब्जेक्ट कब होना है। CHSL का reasoning का चैप्टर वाइज वेटेज वीडियो लेकर आओ। यू, YouTube के पड़ा हुआ है, ढूंढ लो। मैं वीडियो लेके घर नहीं आ सकता वायरल, सॉरी। YouTube के प्लेलिस्ट में पड़ा हुआ है, ढूंढ लो, पुराना मिलेगा, नया भी करूंगा, सीजीएल से थोड़ा फ्री हो जाऊं।
और इसका सही जवाब बहुत सारे लोगों ने दिया है, x who is thirteen from right, x जो कि दाईं ओर से तेरह है, y twentieth from left, y जो कि बीसवा है, इंटरचेंज देयर पोजीशन, ये यहाँ, ये यहाँ, ये x, ये y, thirty five from right, x हो जाता है पैंतीस। हाउ मेनी बॉयज, सिंपल सा बात, x गया y के जगह पे, y था बीस तो हो गया पैंतालीस माइनस एक हो गया, गलती हो गया क्या, पैंतालीस बीस पचपन चौवन, कहानी खत्म, कहानी खत्म। तो आज के की टेक अवेज क्या हैं, आपने क्या सीखा? सबसे पहली चीज आपने ये सीखी कि जितने भी कंपैरिजन वाले क्वेश्चंस थे, तुलना करने वाले क्वेश्चंस थे, उनमें मैंने ये कहा कि इनइक्वालिटीज का यूज मत करो, लाइन बनाओ। अगर ए बी से बड़ा है, बी सी से भी बड़ा है, ऐसे काम करेंगे आप। और रैंकिंग की अगर हम बात करें तो आपने क्या सीखा? आपने सीखा कि क्रम व्यवस्था की जो पूरी कहानी होती है वो left plus right minus one पे टिकी होती है। Total is equal to total निकालना होता है। तो अगर किसी व्यक्ति का आपको बाएं और दाएं से क्रम पता हो तो उसको जोड़ के एक घटाइए, आपको टोटल मिल जाएगा। ठीक है, फिर आपने दूसरी बात यह सीखी, मिडिल निकालना होता है तो टोटल में से आप लेफ्ट प्लस राइट घटा लेते हैं। ठीक है, इंटरचेंज एक्सचेंज वाले क्वेश्चन में इतनी सी बात आपने सीखी कि ए यहाँ अगर दस पे है, बी यहाँ अगर पंद्रह पे है, जगह बदल लिया तो बी यहाँ आ जाएगा, ए यहाँ आ जाएगा। और अगर बी बीस हो गया है तो सिंपल सी बात, पंद्रह से बीस हुआ, पाँच बढ़ा, तो ए भी पाँच बढ़ के इधर से पंद्रह पे हो जाएगा। ठीक है, तो आज की क्लास को हम यहीं कर देंगे समाप्त। और बस एक चीज हमारा रह गया जो हम करेंगे अगले वीडियो में, और जिसको कहते हैं total maximum and total minimum, कुल अधिकतम और कुल न्यूनतम। आप कहोगे आज ही क्यों नहीं बताया, ओवरडोज हो जाएगा। ठीक है, तो भाई मैं आशा करता हूं आपने इस क्लास को एंजॉय किया, आपको मजा आया। इसी तरीके से प्रैक्टिस करते रहिए। मेरा जो रेगुलर शेड्यूल है वो डेली चार बजे फोर पीएम SSC GD के लिए इसमें हम कर रहे हैं chapter wise previous year question, इसमें हम कर रहे हैं chapter wise previous year question, ठीक है। और सिक्स पीएम पे है जिसमें है जो है एसएससी सीजीएल के लिए, जिसमें हम कर रहे हैं mock previous year question, previous year questions के मॉक कर रहे हैं, ठीक है। तो आज की सभा को हम यहीं पे कर देंगे समाप्त। मैं आशा करता हूं आपने इस क्लास को एंजॉय किया। अपना ध्यान रखिए, घर वालों का भी ध्यान रखिए। Stay blessed, over and out.